अस्सलाम वालेकुम। हम्म? दुरूद शरीफ पढ़ लें। आ, वैसे तो मेरे लिए बहुत मुश्किल होता है कि मैं एक घंटे में बात पूरी करूं, लेकिन कोशिश करता हूं। मकसद की ज़रूरत, को, कोशिश करूंगा कि आप जो बात कहना चाह रहा हूं वो घंटे में समेट लूं, कोशिश करता हूं। आप सब माशाअल्लाह पढ़े लिखे, अक्लमंद, बाशऊर, समझदार और अच्छा बुरा समझने वाले, और इस प्रोफेशन में अगर आप आ गए, इस प्रोफेशन में तो फ़ायदा नज़र आया तो आए। फ़ायदा यानी इसका मतलब फ़ायदा नुकसान समझते हैं, समझते हैं ना? जितने भी दुनिया में कुछ ऐसे सक्सेसफुल लोग गुजरे हैं जो अपनी सक्सेस स्टोरी सुनाया करते हैं, हो सकता है आपके ख़ानदान में कोई हो, आपके या इवन कि हो सकता है आप ही ऐसे हों जो समझते हैं कि नहीं मेरी ज़िंदगी में बहुत सारी अचीवमेंट्स हैं, छोटे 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 लेवल पे, बड़े से बड़े लेवल पे, जितने भी इंटरनेशनल लेवल पे अगर बात कर लें तो जो मशहूर खिलाड़ी हैं, चाहे वो पॉलिटिशियंस हैं, चाहे वो बिजनेसमैन हैं, चाहे वो आ, वैसे कोई शोबिज़ से रिलेटेड हैं, जो भी लोग सक्सेसफुल हैं उन सब की कहीं ना कहीं एक सेम रीज़न ये है कि वो पहले बहुत मुश्किलों में थे और उनको कुछ समझ नहीं आ रही थी वो क्या करें, फिर उनको मिला कोई मकसद और फिर उस मकसद को सामने रख के उन्होंने फिर एफर्ट की और एफर्ट की तो कामयाब हो गए। जितने मर्जी आप सक्सेस स्टोरीज पढ़ के देख लें, सब सब तकरीबन ऐसे ही होते हैं, सारे के सारे तकरीबन ऐसे ही होते हैं। आ, जैसे कुछ बिजनेस ऐसे सक्सेसफुल होंगे जिनको इस बात का गुस्सा था कि उनको नौकरी से निकाला गया था, उनको अपनी रिजेक्शन का मसला था, फिर वो बहुत मायूस थे, फिर उन्होंने उसको एक मिशन बनाया कि अच्छा मुझे निकाला है, फिर उसके बाद उन्होंने अपना उन्होंने ये नहीं शोर मचाया मुझे क्यों निकाला, उन्होंने क्या किया कि अपना कुछ नया आइडिया बनाया, कोई नई चीज़ स्टैब्लिश की, कोई नया बिजनेस डेवलप किया और फिर वो सक्सेसफुल हुए। ऐसे बहुत सारी मिसालें। अच्छा, अब इसको स्टूडेंट लेवल पे लाते हैं। आप लोग कॉलेज में आए हैं और क्लासेस ले रहे हैं, अभी की बात नहीं, वैसे आप क्लासेस लेने के लिए कॉलेज में बैठे हैं, कॉलेज में आए हैं, रोज़ आते हैं, और सर्दियां भी आ गई और अब तो खैर लॉकडाउन की वजह से आपका आना बंद कर दिया, लेकिन अगर ये लॉकडाउन का इशू ना होता तो आप लोग सुबह सुबह भी पहुंचते पहुंचते हैं। आपकी शायद कोई क्लास साढ़े साढ़े सात भी होती होगी, सात बजे। और लैंड क्रूज़र में तो कोई नहीं आता शायद ना, नहीं कोई अपनी लैंड क्रूज़र हो या है, या इधर ऊपर हेलीपैड हो वहाँ हेलीकॉप्टर पे उतरता हो, नहीं, या वो जो डोरेमोन का एनीवेयर डोर होता है वो घर से। तकरीबन तकरीबन मेजॉरिटी लोग, सारे नहीं कहता, मेजॉरिटी लोग बाइक्स पे, पैदल या चिंगची पे बैठ के आते हैं। बहुत कम होंगे जो बंद गाड़ी में आते होंगे, बहुत कम होंगे। अब वो जो बाकी लोग, ये जो मेजॉरिटी है जो चिंगची पे या पैदल या मोटरसाइकिल पे आ रहे हैं, रक्शे पे भी, साइकिल पे भी हैं, तो ये क्यों कर रहे हैं, ये अब सर्दी में क्यों एफर्ट बर्दाश्त कर रहे हैं? फायदा नजर आ रहा है ना। चलें इसी स्टूडेंट वाली मिसालों को और एक्सप्लोर करता हूं। आप लोग जब घर से निकलते हैं तो आपने कॉलेज पहुंचना है। अब जब आप कॉलेज पहुंचने के लिए घर से निकले हैं ना, तो आपने किस रास्ते पे चलना है और कितनी स्पीड रखनी है और कहां से टर्न करना है, ये सारे फैसले करने के लिए आपके जहन में टारगेट क्या है, टाइम कितना है और क्या करना है विद इन टाइम, कॉलेज पहुंचना है। अच्छा, एक ये मिसाल है कि आपने कॉलेज पहुंचना है इसलिए आप घर से निकले हैं, और एक है कि दोस्त आया था, चल यार कहीं बाहर चलते हैं, अब आप घर से निकले हैं। अच्छा, अब जब दोस्त के साथ आवारागर्दी करने बाहर निकले हैं तो कहां जाएंगे या क्या जहन में टारगेट रह के चलेंगे? कुछ नहीं, बस आवारागर्दी करने निकले हैं, निकले हैं पैदल, जहां कहीं दिल करेगा वहां चले जाएंगे, जहां गप्पे करते करते, बातें मार करते करते, टहलते टहलते, जो हॉस्टलाइट होते हैं वो हॉस्टल से बाहर निकले टहलते जा रहे हैं, या तो बाहरी सड़क पे बैठ गए, चौक था वहां बैठ गए जाके, कहीं चाय पीने वाले होटल पे बैठ गए जाके, जहां पर कुछ अट्रैक्शन लगी वहां चल पड़े। अब वो जो कुछ अट्रैक्शन लगी और आप चल पड़े, तो वो जो अट्रैक्शन, अब सारे आप जवान बच्चे हैं यहां पर, आप अपने दोस्तों के साथ जब निकले होंगे या तो कहीं घूमने या कहीं खाने पीने, तो वहां गए होंगे जहां पर आपके जो दिल की ख्वाहिशात है ना वो पूरी होनी नजर आ रही होंगी। वो कोई जगह भी ऐसी हो सकती है, कहीं पर पब्लिक प्लेस ऐसी हो सकती है, कहीं पर खाने पीने की जगह हो सकती है, यानी कुछ भी ऐसा होगा। आप जो अपने दोस्तों के साथ निकले होंगे घर से, अगेन वही मिसाल, घर से निकले, लेकिन आप जब दोस्तों के साथ निकले होंगे, चूंकि कोई खास टारगेट लेके नहीं निकले ना, बस निकले चल यार आवारागर्दी करते हैं, तो निकले और निकल के वहां गए जहां भी आपके दिल में ख्वाहिशात आ रही थी, आप वहां चले गए। तो पहले भी मिसाल में घर से निकले थे, अभी भी मिसाल में घर से निकले हैं, लेकिन पहली मिसाल में आप इधर उधर नहीं मुड़े, आपने स्पीड मेंटेन की, आप इस फिक्र में रहे कि मैं कहीं गलत जगह पर ना मुड़ जाऊं, और ये फिक्र आपकी और ज्यादा सख्त हो जाएगी जब आप पेपर देने जा रहे होंगे। अभी तो है ना क्लास में टाइम पे पहुंचना है, लेकिन अगर क्लास में टाइम पे ना भी पहुंचे तो उतना बड़ा मसला नहीं है। इसलिए आप कहीं गलत सड़क पे ना मुड़ जाएं, कहीं गलत कोई, जैसे अभी पिछले दिनों वो आ, उनका जनाजा था खादिम रिजवी साहब का, तो काफ़ी इलाका बंद था, आप किसी ऐसे बंद रास्ते पे ना गुजर जाएं, कहीं पर टाइम ज़्यादा ना लग जाए, सवारी वो ना ले लें जिसमें रिस्क ज़्यादा है, ये ज़्यादा फिक्र बढ़ जाएगी अगर एग्जाम की बात होगी तो। यानी आपका टारगेट जितना ज़्यादा सेंसिटिव होगा, उस टारगेट को अचीव करने के लिए आपकी एफर्ट्स उतनी ज़्यादा फोकस्ड हो जाएंगी। ये बात यहां तक समझ आई? चलिए अब मैं मिसालों से, चूंकि स्टूडेंट्स के सामने बात कर रहा हूं तो मैं मिसालों से बात कर रहा हूं। स्टूडेंट्स ही की और मिसाल लेता हूं। आप लोगों ने अगर लाहौर से बाहर के हैं तो यहां पर हॉस्टल में एडमिशन लिया, और बल्कि सबसे पहले तो आप यहां पहुंचे जब तो किसी बस के ज़रिए या ट्रेन के ज़रिए यहाँ पहुंचे। पहले तो आप किसी सवारी के ज़रिए लाहौर पहुंचे हैं, और ज़्यादा अच्छी मैनेजमेंट थी तो आपने यहाँ पहुंचने से पहले ही रहने का, एडमिशन का बंदोबस्त कर लिया होगा। नहीं भी होगा, चलो यहाँ पर पहुंच के कोई दोस्त वोस्त होगा, कोई रिलेटिव्स होंगे जिनके पास आए होंगे, उसके बाद बंदोबस्त किया होगा। वरना अक्लमंदी ये थी कि आने से पहले बंदोबस्त करते, ये अक्लमंदी वाली बात थी। ये बहुत कम लोगों ने किया होगा कि सारा सामान लेके पहुंच जाएं और सामान उठा उठा के हॉस्टल ढूंढ रहे हों। हॉस्टलाइट यहां पर हैं बहुत सारे, तो ऐसा किया होगा कि पहले सारा सामान लेके पहुंच गए और यहां के हॉस्टल ढूंढ रहे हैं? नहीं ना, या तो पहले ही चक्कर लगा लिया होगा, और अगर पहले चक्कर नहीं लगा सकते थे तो किसी दोस्त से पहले ही बात कर ली होगी, या अगर यहां के हॉस्टल ढूंढना भी था तो शायद कोई रिलेटिव्स होंगे तो पहले आप उनके घर आए होंगे, उसके बाद हॉस्टल ढूंढा होगा। अच्छा, हॉस्टल ढूंढ लिया, हॉस्टल मिल गया। अब आपने उस हॉस्टल का खर्चा कहाँ से पूरा करना है? अब्बा जी ने भेजना है, खुद तो नहीं कमा रहे। फिर आपने कॉलेज में एडमिशन ले लिया, कॉलेज में एडमिशन के लिए खर्चा कौन करेगा? वो भी अब्बा जी ने भेजना है। अब आप यहाँ पर ये सारी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं। क्या आप हॉस्टल में रहते हैं, खाते हैं, पीते हैं, सोते हैं, उठ के कॉलेज आते हैं, पढ़ाई करते हैं? अब ये जो सारी एफर्ट्स आप कर रहे हैं, ये आप क्यों कर रहे हैं? क्या फायदा है? सीए का करियर बनाना है ना। अगर आपके अम्मा अब्बा ने आपको लाहौर भेज दिया होता, लेकिन ये ना कहा होता कि सीए करना है, बस आपके लिए हॉस्टल का बंदोबस्त कर देते, फ्लैट ले देते, पैसे दे देते, और आपको ना कहा जाता कि तुमने सीए करना है, ना ही आपको खुद फिक्र बनती। अब चूंकि आप जवान हैं, आपके पास रहने की जगह भी होती, आपके पास पैसे भी होते और टाइम भी होता, तो फिर आप क्या करते? अयाशी करते, बिल्कुल ऐसी अयाशी करते। अच्छा, क्या अयाशी करते? जिसका जो जैसे दिल करता वो करता। अच्छा, दिल क्या करता? जो उसकी अपनी ख्वाहिशात हैं। हो सकता है कोई सोता ही रहता, हो सकता है किसी को घूमने फिरने का मसला होता, हो सकता है कोई ये आ, ऐसा एडिक्ट होता कंप्यूटर कंप्यूटर से रिलेटेड चीज़ों के ऊपर, नेट से रिलेटेड, गेम से रिलेटेड, ये पबजी शबजी से रिलेटेड, कि वो उसी में लगा रहता। कोई होता जो दोस्तों यारों के साथ उठने बैठने वाला होता, वो सारा दिन आवारागर्दी करता रहता। कोई हो सकता है जिसको और ज़्यादा एडवांस किस्म की ख्वाहिश होती तो वो उनको पूरी करने के लिए एफर्ट्स करता, लेकिन वो सब करता जो उसका अंदर से दिल कर रहा होता। आपको भेजने वाले अब्बा जी ने आपको रिसोर्सेज दे के भेजा, और अगर आपको मकसद नहीं बताया तो फिर आप क्या करेंगे उन रिसोर्सेज का? जो दिल करेगा वो करेंगे, जो दिल करेगा वो करेंगे। आप उन रिसोर्सेज को करेंगे इस्तेमाल, लेकिन आप वो इस्तेमाल कर रहे होंगे जो आपकी ख्वाहिशात होंगी। अब यहां पर आते हैं, स्टूडेंट से हटके आते हैं जानवरों पे। जानवरों को अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ रिसोर्सेज, मुख्तलिफ ताकतें दी हैं। वो जानवर उनका क्या इस्तेमाल करते हैं? जो उनका दिल करता है वो क्या करते हैं? अच्छा, अगर जानवरों की एक्टिविटीज पे गौर करें तो जानवर खाते पीते हैं, ठीक है, जानवर सोते हैं, जानवरों को अपनी जिनसी ख्वाहिशात पूरी करनी होती हैं, और और कुछ जानवरों की अगर हम मेन मेन करेक्टरिस्टिक्स की बात करें, दोबारा खाना पीना, सोना, जिनसी ख्वाहिशात और हैं जी नहीं यार, वो कोशिश करेंगे कि ज़रा ज़्यादा बात हो सके, तो जो बात हो रही ना उसी पे फोकस रह के बात करना, एक्स्ट्रा चवले मारोगे ना तो फिर। हाँ जी, मेरी कोशिश है कि घंटे में बात कुछ शक्ल निकल आए। अब आप लोग आए हैं, शाम बैठे हैं इतना, मैं दोबारा दोहरा रहा हूं, जानवर, जानवरों के पास ताकत, रिसोर्सेज, जगह, कोई ज्यादा ताकतवर है, कम ताकतवर है। जानवर नॉर्मली क्या है, उनकी पूरी जिंदगी अगर समराइज करें, खाते पीते हैं, सोते हैं, जिनसी ख्वाहिशात पूरी करते हैं, और जी यही है और कुछ नहीं है। चलो कुछ ज्यादा जो ऑर्गेनाइज्ड होंगे वो अपना ठिकाना भी बनाएंगे, जैसे परिंदे हैं वो अपना ठिकाना बनाएंगे, वो घोंसला बनाएंगे, फैमिली को प्रेफर करेंगे, बच्चों की तरबियत करना शामिल होगा, उनको खुराक पहुंचाना शामिल होगा, पूरा ठिकाना होगा। बहुत सारे जानवर ठिकाना भी बनाते हैं। कुछ कम हैं जो बस आवारा फिरते हैं जहां जगह मिली, वरना काफी सारे जानवर अब चार चीजें हो गई, खाना पीना, जिनसी ख्वाहिशात पूरी करना, सोना और ठिकाना बनाना। अब अभी के अभी इसी वक्त आप अपनी जिंदगी के अब तक जो 20 साल गुजरे हैं वो उनकी एफर्ट्स और आपके जो फ्यूचर प्लानिंग है, आप इस पे गौर करें, इन चार से ज्यादा कुछ नहीं है, इन चार से ज्यादा कुछ नहीं है। आपकी अभी तक की जवानी, इंक्लूडिंग मी, हमारी अभी तक की जवानी जिंदगी जितनी भी गुजरी है वो भी इन्हीं चार कामों के हसूल के लिए गुजर रही है। आप जो यहां बैठे हैं कैरियर बनाने के लिए, तो कैरियर बना के क्या करना है? यही चीजें पूरी करनी है ना। तो हमारी यही ही ख्वाहिशात हैं जो जानवरों की हैं, और जानवर इन सारी ख्वाहिशात के हसूल के लिए कोशिश करते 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 आखिरकार मर जाते हैं। और अभी तक के अपने ख़ानदानों में आप अपने जो बुजुर्ग जब तक दुनिया से जा चुके हैं, या इवन के आपके वालदैन जो बूढ़े हो चुके हुए हैं, उनकी अभी तक भी अगर आप सारी ज़िंदगी का निचोड़ देखेंगे ना, तो मोस्टली आपको ये चार चीज़ें ही नज़र आ रही होंगी। और उन्होंने आपके अंदर जो फिक्रें जगाई हैं वो भी इन्हीं चार चीज़ों की जगाई। यानी आपको बचपन से लेकर अब तक इस बात के लिए तैयार किया जा रहा है कि अच्छा पढ़ लो, कैरियर बना लो, पैसा कमा लो, अब तक इसी चीज़ के लिए तैयार किया जा रहा है। अभी तक की जो मिसालें हैं ना, मैं उनमें जो पहला पॉइंट मैंने लिखा है मैं उस पर आता हूं। जानवरों के पास जो रिसोर्सेज हैं वो उनको इस्तेमाल कर रहे हैं सिर्फ अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए, क्योंकि वो जानवर हैं। लेकिन इंसानों के पास जो रिसोर्सेज हैं वो भी उन रिसोर्सेज का इस्तेमाल सिर्फ अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए लगाएंगे अगर उनके पास मकसद नहीं होगा तो। आपको लाहौर भेजा गया, आपको रहने की जगह अरेंज करके दी गई, आपको पैसे दिए गए, आपके पास सेहत, एनर्जी मौजूद है, आपके पास वक्त मौजूद है। अगर आपको वालदैन की तरफ से ये फिक्र ना दिलाई गई होती या ये डंडा ना दिया गया होता कि कैरियर बनाना है, कैरियर बनाओगे तो घर वापस आना, वरना जाओ अपना बंदोबस्त खुद ही करो। अब आपको अगर ये सारी फिक्र ना दी गई होती या टारगेट ना दिया होता तो आप इन रहने की जगह का, इन पैसों का, इस वक्त का, इन रिसोर्सेज का, इस एनर्जी का क्या इस्तेमाल कर रहे होते?
अपनी ख्वाहिशात पूरी कर रहे होते हैं। जो आपकी ख्वाहिशात होती हैं वह पूरी कर रहे होते हैं। और आपके इर्द गिर्द जो आपको लगता है कि आपकी फैमिली में, आपके दोस्तों यारों में या आपके पुराने स्कूल फेलोज़ में या मोहल्लों में जिन जवान बच्चों ने अपने कैरियर की फ़िक्र नहीं की, उन्होंने अपनी सारी एनर्जीज इसी में लगाई हैं। उसको जो मिलता है वो इन्हीं चार चीज़ों पे फोकस कर रहे होते हैं। बल्कि ठिकाना बनाना तो बहुत लीस्ट प्रेफर्ड है। वो असल में यही ख्वाहिशात हैं, जिनसी ख्वाहिशात हैं, खाना पीना है और सोना है। तो अगर टारगेट नहीं होगा, अगर मकसद नहीं होगा, तो इंसान की जो भी रिसोर्सेज हैं उनको इस्तेमाल करेगा वो अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए, यानी जो जानवर करते हैं। यहां तक बात समझ आ रही? चलें उसको थोड़ा सा और इंप्रूव करते हैं। मकसद का तयन कौन करके देगा? मकसद बनाना कैसे, गोल कह लें, टारगेट कह लें, इसका तयन कौन करेगा? ये कौन डिसाइड करेगा कि आपका मकसद क्या है? अगर आपने सब कुछ खुद कमाया है, आपने सब कुछ, सारे रिसोर्सेज खुद ही हासिल किए हैं, तो उन रिसोर्सेज का इस्तेमाल, अच्छा उनको रिसोर्सेज कहते ही क्यों हैं? रिसोर्सेज रिसोर्सेज क्यों होते हैं? रिसोर्सेज क्यों होते हैं वो? क्योंकि उनको यूज करना होता है और यूज करके कुछ और हासिल करना होता है। तो जो हमारे पास रिसोर्सेज हैं, आपके पास, आपसे सवाल पूछ रहा हूं, अगर वो आपने खुद अर्न किए होते तो उनका इस्तेमाल कैसे करना है ये आप खुद टारगेट सेट करते। अच्छा, टारगेट सेट ना करते तो क्या होता? ख्वाहिशात पूरी करते, जानवर बन जाते। तो हम जानवर नहीं हैं, लेकिन अगर हम सिर्फ जानवरों वाला काम ना करें तो यकीनन हम अपना कोई गोल सेट करेंगे। आप में से ऐसे बच्चे भी हो सकते हैं जिनके वालदैन की तरफ से कोई प्रेशर नहीं था, वो घर बिठा के खिलाने को तैयार थे, सेट बिजनेस था, लेकिन आप खुद इस कोशिश में निकले कि नहीं अपना करियर बनाना है। ऐसे भी बच्चे हो सकते हैं। तो आपने खुद गोल सेट कर लिया, ठीक है। अगर जो भी रिसोर्सेज आपके पास हैं, अगर वो आपके अपने हैं, अपने आपने खुद कमाए हैं या आपके पास पहले ही मौजूद हैं, तो गोल सेट आप खुद करेंगे। गोल सेट करना क्यों जरूरी है? क्लियर है ना? अगर गोल नहीं होगा तो बस सब कुछ गोलमोल ही रहेगा। हम वही करेंगे जो हमारी ख्वाहिशात होंगी, जो हमारी जिस्मानी ख्वाहिशात होंगी, जो हमारी नफसानी ख्वाहिशात होंगी। हम जानवरों वाला काम कर रहे होंगे, बल्कि जानवर भी हमसे बेहतर होते हैं।
जानवर हमसे ज़्यादा खाने वाले भी मौजूद हैं, जानवर हमसे ज़्यादा जिनसी ख्वाहिशात पूरी करने वाले भी मौजूद हैं, जानवर हमसे ज़्यादा सोने वाले भी मौजूद हैं, और हमसे ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड कॉलोनीज बनाने वाले जानवर मौजूद हैं। चींटियों की ना अंडरग्राउंड पूरी कॉलोनीज होती हैं, उनका इतना ज़बरदस्त सोसाइटी का सिस्टम होता है कि हम क्या बनाएंगे। ऐसी उनकी क्लासेस होती हैं कि किसकी क्या जिम्मेदारी है, किसकी क्या जिम्मेदारी है। बल्कि मैं एक जगह सुन रहा था शहद की मक्खियों के बारे में, मुझे नहीं पता, अगर किसी को पता हो तो करेक्ट कर दे। शहद की मक्खियों के इतने सख्त कंट्रोल्स होते हैं कि उनकी एक पूरी सेगमेंट है जो शहद कलेक्ट, वो जो रस है ना, वो कलेक्ट करके लाता है, और उनका एंट्री के वक्त फौजी पहरेदार होते हैं जो उनकी इंस्पेक्शन करते हैं, और जो रस सही नहीं लाया होता ना, उसकी गर्दन तोड़ के वहीं मार देते हैं उसको। मतलब इतना सख्त कंट्रोल है, इतनी ऑर्गेनाइज्ड कि जिनको जिम्मेदारी दी गई है उनको मौका ही नहीं मिल रहा दूसरा, जरा सी भी करप्शन वहीं मार दिया। तो ये तो जानवरों में भी ये वाली क्वालिटीज जो हम कह रहे हैं ना, ख्वाहिशात पूरी करना, ये जानवरों में भी हमसे ज्यादा हैं। तो हम अगर अपना गोल सेट नहीं करेंगे, अगर हमारी जिंदगी का मकसद नहीं होगा, तो हम वो करेंगे जो हमारी ख्वाहिशात हैं, हम अपनी ख्वाहिशात पूरी करेंगे और हम जानवर बन जाएंगे फिर। इसका मतलब मकसद तो कोई होना चाहिए, ठीक है। अगर रिसोर्सेज आपके अपने होते तो उसका मकसद, उनका इस्तेमाल कौन डिसाइड करता? हम खुद डिसाइड करते। जैसे मैंने कहा कि कोई प्रेशर नहीं है, फिर भी बच्चों ने अपना कैरियर बनाने का फैसला किया। लेकिन अगर किसी ने रिसोर्सेज दिए हैं तो या तो उसने वो रिसोर्सेज तोहफा दे दिए होंगे या किसी मकसद के लिए दिए होंगे। तो जो तोहफा देने वाला था वो तोहफा देने के बाद तो नहीं पूछेगा, लेकिन अगर किसी वजह से रिसोर्सेज दिए थे, जैसे एक एम्प्लॉय को अगर ऑफिस से गाड़ी मिल रही है तो उस गाड़ी का कोई पर्पस होगा, वो एम्प्लॉयर उसको किसी मकसद से गाड़ी दे रहा है। अगर किसी एम्प्लॉय को बाहर भेजा है दूसरे मुल्क अपने एक और ऑफिस में, और वहां पर उसको रिहाइश दी है, गाड़ी दी है, खाना दिया है, तो वो क्यों दिया गया है? तोहफा दे दिया, जा बच्चे ऐश कर, काम के लिए दिया है ना। तो अगर हमारे रिसोर्सेज हमारे अपने हैं तो उनका क्या इस्तेमाल है ये हम डिसाइड करेंगे। लेकिन अगर हमें रिसोर्सेज दिए गए हैं और तोहफा नहीं दिए गए हैं, किसी मकसद, किसी रीजन से दिए गए हैं, तो उन रिसोर्सेज का इस्तेमाल डिसाइड कौन करेगा? जिसने रिसोर्सेज दिए हैं। आपके अब्बा जी ने आपको यहां भेजा, आपको यहां पर रहने की जगह अरेंज करके दी, पैसे देते हैं, आपको खाने का खर्चा, पढ़ाई का खर्चा मिलता है। क्या पर्पज है?
सीए करना। अगर दो साल, तीन साल, चार साल के बाद अब्बा जी को पता चले कि वो तो उसने सारे ऐशियों में उड़ा दिए, तो अब्बा जी बहुत खुश होंगे, शाबाश मेरे बेटे, बहुत खुश हो जाएंगे। नहीं, चपेड़े तो छोटा लफ्ज है। अब वो अब वो क्या क्या एक्शन लेंगे वो उनके गुस्से पे डिपेंड करता है। हम्म वो तो उनके गुस्से पे डिपेंड करता है ना कि वो क्या एक्शन लेते हैं। और उन्होंने अगर रिसोर्सेज देते हुए खास ताकीद की थी कि अगर ये तुमने ना किया तो फिर तुम्हें फलानी फलानी सजाएं मिलनी है, तो अब हमें और ज्यादा फोकस्ड होकर उस मकसद को हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए। तो मकसद क्यों जरूरी है? क्योंकि अगर मकसद नहीं होगा तो हम वो करेंगे जो जानवर करते हैं, हम अपनी ख्वाहिशात पूरी करेंगे। और मकसद कौन डिसाइड करेगा? अगर रिसोर्सेज हमारे अपने हैं, हम ही ने उनको हासिल किया है, हमारे वो ओन्ड हैं, किसी के गिवन नहीं है, तो फिर हम खुद मकसद डिसाइड करेंगे। लेकिन अगर हमारे ओन्ड नहीं है, किसी ने दिए हैं, तो या तो वो तोहफा दिया होगा, फिर भी हम डिसाइड करेंगे, या फिर उधार दिया होगा। तो अगर उधार दिए होंगे रिसोर्सेज, तो कौन डिसाइड करेगा उनका इस्तेमाल? जिसने रिसोर्सेज दिए हैं। यहां तक बात आ रही है समझ? अगर हमें मकसद पता चल गया तो हमारी एफर्ट्स फोकस्ड होंगी उस मकसद के हसूल के लिए। उस मकसद में हसूल के लिए हम कोशिश करेंगे हम उस मकसद में कामयाब हो जाएं, क्योंकि टारगेट मिला है, पूरा करना है। आपके घर वालों ने यहां पर जो रिसोर्सेज दे के भेजा है, और आप आ, मैं यही अज्यूम कर रहा हूं कि आप में से कोई खुद नहीं कमाता है, सबको जो फैसिलिटीज हैं वो उनके घर वाले देते हैं। तो आपको पढ़ाई करने के लिए अब जरूरत पड़ गई शायद इसी की, आपको पढ़ाई करने के लिए आपके वालिदैन ने आपको पैसे दिए हैं, आपको जगह दी है, खाने पीने की सारी फैसिलिटीज दी हैं, और आपको ये सारे रिसोर्सेज दे के आपको मकसद क्या दिया उन्होंने? सीए करना है ना। अब आप इस मकसद में कामयाब होने के लिए एफर्ट्स कर रहे हैं, आप इस मकसद में कामयाब होने के लिए एफर्ट्स कर रहे हैं। अब एफर्ट्स को भी हम क्लियर करते हैं। सीए करने के लिए आप रोज बहुत मेहनत करते हैं और आप रोज 20 किलोमीटर दौड़ लगाते हैं। मेहनत है क्योंकि आपने खिलाड़ियों को ऐसे करते देखा है, आपने खिलाड़ियों की स्टोरी सुनी है कि मैं बहुत लंबी लंबी दौड़ लगाया करता था। मेहनत है, हाँ जी, लेकिन मेहनत तो है।
अच्छा चले मिसाल बदल लेते हैं। आप आ, जो बोरियां हैं वो रोज 10-20 तो ट्रक में लोड करवा के ही आते हैं, फिर पढ़ने आते हैं आप, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। हाँ जी, चलो ये भी मेहनत सही सही नहीं लग रही। आप रोजाना एक टांग पे खड़े होते हैं आठ घंटे के लिए, बहुत मेहनत है। चूल्हे पे बैठ के पढ़ते हैं, बहुत शदीद मेहनत है। अरे वो चूल्हा जलाना भूल गया था, चूल्हा जला के। हाँ जी, मेहनत तो हो रही है। तो मेहनत वो होगी जो उस मकसद को हासिल करने के लिए चाहिए। आपको डायरेक्शन पता होगी तो उसके मुताबिक मेहनत करेंगे। अगर डायरेक्शन नहीं पता होगी ना, तो फिर आप लोग सिर्फ ये तो कह देंगे कि मैंने बड़ी मेहनत की है, लेकिन जब डायरेक्शन ही सही नहीं थी तो फिर kamiyabi नहीं मिलने वाली। ये दरवाजा जो इस वक्त इस कमरे का है, ये तो चलो शीशे का है तो जोर लगाएं तो टूट भी जाएगा, लेकिन अगर ये लोहे का हो और इसका जो सारा वो कब्जा है वो सब स्ट्रांग हो और दरवाजा खोलना है और ये दरवाजा खुलता है बाहर की तरफ, अब बाहर से कोई स्टूडेंट आए और वो इस दरवाजे को धक्का लगा रहा है, बड़ी जान लगाई उसने, बड़ी कोशिश की, दरवाजा नहीं खुल रहा, बड़ी मेहनत की है उसने, दरवाजा नहीं खुल रहा, वो इस बात पे जस्टिफाइड है जी मैंने तो अपनी तरफ से पूरी मेहनत की थी। नहीं भाई, दरवाजा खुलना ही बाहर की तरफ है, उसकी डायरेक्शन ही ठीक नहीं थी। तो आपको मकसद में kamiyabi के लिए मेहनत तो करनी है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन मेहनत की डायरेक्शन पता होनी जरूरी है। अगर मेहनत की डायरेक्शन नहीं पता तो मेहनत आप गधे कितना कर लें, अगर डायरेक्शन सही नहीं है तो रिजल्ट हासिल नहीं होगा। यहां तक भी कोई इख्तलाफ? आपको टारगेट सेट कर दिया, जिसने रिसोर्सेज दिए उसने टारगेट सेट करके दिया, क्योंकि उसने वो रिसोर्सेज उधार दिए थे, कल को वापस लेने, उधार होता ही वही जो कल को वापस लेना है। तो उसने अगर आपको कोई रिसोर्सेज उधार दिए हैं तो बगैर मकसद के नहीं दिए हैं, वो वापस लेने हैं। और अब्बा जी ने अगर रिसोर्सेज दिए हैं और कह भी दिया है कि अगर दो साल में नहीं हुआ तो उसके बाद फलाना फलाना काम होगा, तो और वो है भी बहुत सख्त काम, है भी बहुत बड़ी सजा, तो फिर तो हम बेवकूफ होंगे ना अगर हम मकसद को भूल जाएं। तो मकसद जरूरी है और मकसद का तय्युन वो करेगा जिसने रिसोर्सेज दिए हैं उधार, तोहफा नहीं दिया, उधार दिए हैं। और मकसद में kamiyabi तब होगी जब हमें एफर्ट्स की डायरेक्शन का पता होगा। चलें और आगे बढ़ते हैं। आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं और पढ़ाई करने के लिए जो आप एफर्ट कर रहे हैं, आप टेस्ट पास कर लेते हैं, टेस्ट आप पास कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद आई कैप वो पेपर फेल हो जाते हैं। तो आप टेस्ट पास तो कर रहे थे, आप टेस्ट में कामयाब हो रहे थे, कामयाब, लेकिन आई कैप में हो गए फेल। अब आप घर खुश हो जाएंगे, अब्बा मैं कामयाब हो गया, टेस्ट में तो हुए कामयाब।
अच्छा चलें और और सवाल। आप यहाँ पहुँचे और लाहौर और आपने एक अच्छा सा हॉस्टल ढूंढ लिया। अब आप अब्बा को फ़ोन कर रहे हैं, अब्बा आपने मुझे भेजा था, मैं कामयाब हो गया, मैंने हॉस्टल ढूंढ लिया। हाँ जी। कामयाब तो हुए हैं, कामयाब तो हुए हैं, हॉस्टल ढूँढने में तो कामयाब हुए हैं, लेकिन वो एक शॉर्ट टर्म kamiyabi थी, असल मकसद कुछ और था। तो वो जो आपको शॉर्ट टर्म kamiyabi मिल भी गई, अगर अक्सर असल मकसद में फेल हो गए तो आप इस बात पे खुश होते घर नहीं जाएँगे कि मैं टेस्ट में तो पास होता था ना। आई कैप में फेल तो टेस्ट का पास बेकार हो गया। और मिसाल, अगर एक वनडे मैच है और दूसरी टीम जो चेस कर रही है, उनका स्टार बैट्समैन, उसने सेंचुरी कर ली और सेंचुरी कर ली, खुश हुआ और बहुत खुश हुआ, कोई उसने हेलमेट चूमा होगा, कोई बैट चूमा होगा, कोई सजदा किया होगा, लेकिन वो टीम मैच हार गई, तो वो फिर खुशियाँ मनाता छलांगे लगाता बाहर जाएगा या मुँह लटका के जा रहा होगा, लेकिन सेंचुरी बनाई है उसने। अरे सेंचुरी बनाने में कामयाब हो गया, सेंचुरी बनाने में कामयाब हो गया, लेकिन उस ग्राउंड में वो सेंचुरी बनाने नहीं उतरा था, मैच जिताने के लिए उतरा था। अब अगर उसका जो एंड ऑब्जेक्टिव था वो पूरा नहीं हुआ तो सेंचुरी की खुशी भी बेमतलब हो गई, उसको वो खुशी रही नहीं, क्योंकि उसके बाद जो असल काम होना था वहाँ पर वो फेल हो गया। और मिसाल, सीए क्यों कर रहे हैं? पैसे कमाने के लिए ना, अच्छा करियर बनाने के लिए। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ करे, लेकिन वैसे मिसाल दे रहा हूँ, आप सीए एफर्ट करने के बाद, बल्कि गोल्ड मेडल ले लिया आपने, टॉप फर्म में किया, लेकिन उसके बाद कुछ ऐसे मसाइल बने कि आपको नौकरी ही नहीं मिल रही, आप नौकरी भी नहीं कर पा रहे और कोई बिजनेस भी सेट नहीं कर पा रहे। और ऐसे मैं जानता हूँ लोगों को जो अपनी ज़िंदगी में क्वालिफिकेशन के हिसाब से बहुत कामयाब थे, लेकिन ना उनको कोई ढंग की जॉब मिल सकी और ना उनसे कोई बिजनेस हो सका। यानी एकेडमिक्स अच्छे थे लेकिन आगे प्रोफेशनल लाइफ अच्छी नहीं हो सकी, फ्लॉप रहे वो लोग। तो वो जो पेपर पास करने की खुशी थी वो रही नहीं, ख़त्म हो गई। क्यों? क्योंकि जो उसके बाद होना था अगर वो अच्छा नहीं है तो फिर पिछली खुशी खत्म। अच्छा, अब इसी को उलट करते हैं, दो चार पाँच छह अटेम्प्ट गुजर गई, पास ही नहीं हो रहा, बड़ी मुश्किल से एक पेपर पास हुआ, आठ दस साल पंद्रह बीस साल लग गए सीए करने में, बीस साल यानी नौसत ही नौसत, फेलियर ही फेलियर, हर जगह फेलियर। लेकिन फाइनली जब उसका सीए हो गया, पंद्रह बीस साल लग गए, पैंतीस साल उम्र हो गई उसकी सीए करने में, लेकिन उसको फिर जहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिली जॉब की, वहाँ से फिर आगे वो ग्रो करते करते उस कंपनी का सीईओ और इंटरनेशनल वर्ल्ड सीईओ बन गया। तो वो जो पहले गम थे पेपर फेल होने के, वो कुड़ता रहेगा सारी जिंदगी। मतलब उसको एनुअल बोनस मिल रहा होगा, कहेगा मेरा लॉ पहली टाइम में पास नहीं हुआ था।
हैं? नहीं। क्यों नहीं? कहां गए वो गम? अच्छा, इसमें आ, मकसद की बजाय मैं कुछ और एक्चुअली बोलना चाह रहा हूं। मिसाल जो मैंने बदली है, अब वो क्यों उदास नहीं हो रहा पिछले नाकामियों पे? क्योंकि अब आगे अच्छा हो गया है। जो पहले था, अब जब आगे वो खुशी में कन्वर्ट हो गया तो गम भूल गया, फिर गम भूल गया। और मिसालें, आपको दस साल के लिए, अच्छा आपको तो मैं वैसे मुखातिब करने आप कह रहा हूं तो अल्लाह ख्याल रखे, मैं वैसे मिसालें बना रहा हूं। आपको दस साल की कैद मिले, बामुशक्कत, कोड़े मारे जाएं रोज, तब रोज कोड़े मारे जाएं, इंजेक्शन वाली जगह पे रोज कोड़े मारे जाएं, दस साल, दस साल जेल में गुजारे बामुशक्कत, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा है कि एक बार दस साल बाद आप जेल से निकल गए जिंदा बच के, तो फिर आप बादशाह सलामत बन जाएंगे। फिर आपकी जब तक जिंदगी है आपके लिए खुली अय्याशी है, आपको कोई रोक टोक नहीं, कोई काम नहीं करना पड़ जाएगा, सारी सारी रियासत आपकी गुलाम होगी, आप बादशाह सलामत होंगे। एक ये मिसाल है। दूसरी मिसाल ये है कि बीस साल बादशाह सलामत बन जाओ, जो दिल करता है करो, कोई मसला नहीं है, उसके बाद मरने तक कैद बामुशक्कत है। इन दोनों मिसालों में से ज्यादा फायदे वाली डील कौन सी है? आ, बाद वाली। अच्छा, जिसको बाद वाली लगती है क्यों? क्या हुआ? नहीं नहीं, कंफर्म नहीं बदलेगी बात है जी। तो बाद वाली ऑप्शन ज्यादा बेहतर है, है? जिंदगी की भी गारंटी हो गई, और जिंदगी भी गारंटी हो गई। हाँ जी, पहले वाली। अच्छा, वो ना फिर बात बदल जाती है यार, बात बदल जाती है। ये जो तीन चार पांच मिसालें दी हैं, इनमें जो मैंने फ़र्क रखे हैं पार्शली, जैसे वो सेंचुरी वाले की मिसाल थी, या पेपर फेल करके लेकिन आगे वर्ल्ड सीईओ बन गया था, या पहले गोल्ड मेडलिस्ट था लेकिन आगे नौकरी नहीं मिल रही थी। इन मिसालों से एक चीज़, एक रूल ये बना रहा हूँ, एक नफ्सियाती सी चीज़ है, आप एग्री करेंगे कि अगर हमें खुशी गम मिल रहे हैं तो हम प्रेफर करेंगे अभी के गम और बाद की खुशी को, ये हम प्रेफर करेंगे, और हम ये प्रेफर नहीं करेंगे कि अभी खुशी मिल जाए और बाद में गम मिल जाए।
ये एक मेरे ख्याल में सारी से एग्री कर लेंगे। तो हम जो कामयाबी की डेफिनेशन कहेंगे वो वो होगी जिसमें एंड अच्छा है, जिसमें एंड अच्छा है तो हम उसको कामयाबी समझेंगे। तभी सेंचुरी बनाने वाला मैच खत्म होने पे खुश होता नहीं निकला, क्योंकि एंड अच्छा नहीं हुआ। तो कामयाबी एंड कैसा है ये डिफाइन करेगी। अगर एंड अच्छा है तो हम खुश खुश रहेंगे, लेकिन अगर एंड अच्छा नहीं है तो सेंचुरी बनाने वाले की सेंचुरी रह गई, गोल्ड मेडल लेने वाले की, विद इन आर्टिकल्स क्वालिफाई करने वाले की सारी खुशी रह गई, क्योंकि उसका कैरियर नहीं बन सका। तो एंड अच्छा हो तो ये प्रेफरेबल है। ये बात ओके। एक और मिसाल, अगर हमने ट्रैवल करना है और ट्रैवल करना है, कोई 20 घंटे का ट्रैवल है, बस है, ट्रेन है, जो भी है, 20 घंटे का ट्रैवल है और उस ट्रैवल में हमें पानी मिलना है, लेकिन वो गर्म पानी ही होना है, वो कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं होगा, बस गर्म पानी होगा। सफ़र है 20 घंटे का और हमें उस सफ़र के दौरान पानी मिलना है, लेकिन गर्म पानी मिलना है। अब हमने जब जिस स्टेशन से टिकटें खरीदनी हैं तो वहां पर दो लाइनें लगी हुई हैं। एक लाइन लगी हुई है अच्छी सीट्स की जो एसी के करीब हैं, कंफर्टेबल हैं, लेकिन लिमिटेड हैं, तो जो लाइन में आगे लगा हुआ है वो उम्मीद है कि वो हासिल कर लेगा, या जो लाइन में मौजूद हैं अल्टीमेटली वो अच्छी सीटें हासिल कर लेंगे। और दूसरी लाइन लगी हुई है ठंडे पानी के लिए, क्योंकि बस में ठंडा पानी नहीं मिलना, तो जो दूसरी लाइन है वो ठंडे पानी के लिए मिली हुई है। अगर टिकट वाली लाइन में लग गए, मुशक्कत तो है, लेकिन उस मुशक्कत के बाद 20 घंटे अच्छे गुजर जाएंगे। और जो दूसरी लाइन है वहां भी मुशक्कत है, लेकिन उस मुशक्कत के बाद होगा क्या कि ठंडा पानी लेने में हासिल हो जाएंगे, कामयाब हो जाएंगे, लेकिन वो ठंडा पानी कितनी को देर तक ठंडा रह जाएगा? 20 मिनट, 25 मिनट, आधा घंटा, बस, इससे ज्यादा तो नहीं है। तो आप दो लाइनों में से एक लाइन चुननी है, कौन सी लाइन में मुशक्कत करना प्रेफर करेंगे? सीट वाली। क्यों? क्योंकि आधा घंटे का बेनिफिट वर्सेस 20 घंटे का बेनिफिट। तो अब यहां से दूसरी बात मैंने ये बताई कि अगर हम एफर्ट्स कर रहे हैं और हम कामयाब होना चाहते हैं तो हम प्रेफर करेंगे लॉन्ग टर्म को शॉर्ट टर्म पे। अब इन दोनों बातों को रिलेट कर रहा हूं। हम एफर्ट्स करेंगे क्योंकि हमें एंड अच्छा चाहिए। अगर स्टार्ट अच्छा है एंड बुरा है तो हमें वो रास्ता नहीं चाहिए। स्टार्ट बुरा है एंड अच्छा है, ये प्रेफरेबल है। तो हमारी एफर्ट्स में एक मकसद, हमें एंड अच्छा चाहिए, हम लॉन्ग टर्म को प्रेफर करेंगे शॉर्ट टर्म पे। यहां तक कुछ बात अकल में आ रही है कि नींद आ रही है? जाग रहे हैं?
जो हमें रिसोर्सेज देने वाला है वो बताएगा कि उसने रिसोर्सेज क्यों दिए हैं, मकसद वो बताएगा। और अगर वही बता रहा है कि ये मकसद है तो फिर उसी को बताना चाहिए कि इस मकसद में kamiyabi कैसे होगी। वो खुद ही डिसाइड, अच्छा मकसद भी वही बताएगा और उसको पूरा कैसे करना है ये भी उसी ने ही बताना है। आई कैप आपके पेपर्स लेता है, एग्जाम्स का सिलेबस आई कैप ने डिसाइड करना है। ये कौन डिसाइड करेगा कि कौन स्टूडेंट कामयाब होगा? इसके रूल्स किसने बनाए हैं? आई कैप ने। आपने खुद क्यों नहीं बनाए मेरा पेपर मेरी मर्जी है? क्योंकि अथॉरिटी वो है, हम अथॉरिटी नहीं है। क्या होगा, आप एग्जाम हॉल में जाएंगे, तीन घंटे बैठेंगे, ठीक है आपका पेपर आपकी मर्जी, आप उस तीन घंटे को अपनी मर्जी से गुजार लें, लेकिन तीन घंटे के बाद पेपर वापस ले लिया जाएगा और फिर आई कैप की मर्जी, क्योंकि अथॉरिटी वो है। उसने आपको अलाउ किया था एग्जाम देना, उसी ने डिग्री देनी है आपको, उसी ने आपको मेंबरशिप देनी है, उसी ने अलाउ करना है। तो जब आप बेनिफिट सीए करने का लेना चाह रहे हैं और आई कैप ही चूंकि अथॉरिटी है, तो गोल्स भी आई कैप ही बताएगा और उनमें kamiyabi कैसे होगी ये भी आई कैप ही बताएगा। और आप उसकी बात मानेंगे? बिल्कुल मानेंगे। क्यों मानेंगे? क्योंकि आपको यकीन है कि वही अथॉरिटी है, आपको इस बात का यकीन है। अब जो जो उस आई कैप ने रूल्स बताए होंगे आप उन्हीं को फॉलो करेंगे, ऐसा ही करेंगे। तो गोल किसने बना के देना है? जिसने रिसोर्सेज दिए हैं, और वो भी उधार दिए हैं, उधार, तोहफा नहीं दे दिया, उधार दिए हैं, वापस लेने हैं, और उसमें कामयाब कैसे होना है ये भी उसी रिसोर्स देने वाले ने बताना है। और उससे पहले मैंने एक बात की थी कि हमारी कोशिश, हम वहां कोशिश करेंगे जहां से जो फायदा मिलना हो वो एंड हो, एंड अच्छा हो और लॉन्ग टर्म हो। ये सोच अल्लाह ने हमारे जहन में डाली है, ये सोच, ये फीलिंग, ये दिल में हमारे अल्लाह ने डाली है और हमें एक सौदा दे दिया, अल्लाह ने हमें एक सौदा दिया है। और जब हम आलम अरवाह में थे, दुनिया में तो हम अब है ना, वरना पहले हम आलम अरवाह में थे, और अल्लाह ताला ने हम सबसे पूछा था कि क्या मैं ही तुम्हारा रब नहीं हूं? अरे अल्लाह आप ही हमारे रब हैं। ये हमने इकरार किया हुआ है पहले, ये हमने पहले इकरार किया हुआ है। और फिर हमें एक टास्क देके दुनिया में भेज दिया गया। और चूंकि हमारे ये जो रिसोर्सेज हैं ये हमें दिए हुए हैं और उधार दिए हुए हैं, तो इनका इस्तेमाल ये किसने बताना है? जिसने रिसोर्सेज दिए हैं। अब हमारा ईमान ये है कि रिसोर्सेज दिए हैं अल्लाह ने। अगर हमें ये लगता है ना कि ये रिसोर्सेज हमारे हैं तो ये हमारी गलतफहमी है, ये हमारी गलतफहमी है। किसी को फालिज हो जाए अब वो तो उसी का हाथ था, नहीं हिला पा रहा, नहीं हिला पा रहा, उसको तो अपना हाथ है, हिलाना चाहिए उसको, नहीं हिला पा रहा। अगर आप खाना खाएं और आपके मुंह में, ये आप देखें ना, नॉर्मल प्रोसीजर क्या है कि निवाला मुंह के अंदर जाएगा। अब आप जो निवाला मुंह के अंदर लेके जा रहे हैं, आप उसका कोई प्रोजेक्टाइल सेट नहीं कर रहे, यानी इतना साइंटिफिक काम आप नहीं कर रहे। और ये जो ये सारे अंदर रास्ता है, ये आपके कंट्रोल में तो है ही नहीं। यानी जिस तरह सांप होता है ना, वो चीज को जब निगल रहा होता है तो वो ऐसे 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 करके निगल रहा होता है, यानी उसके जो सारे मसल्स हैं वो सारे मसल्स एक्टिव होते हैं और वो चीज आस्ता आस्ता अपने अंदर लेके जा रहा होता है। आप निवाला जब मुंह के अंदर डाल रहे हैं तो ये जो नजर मुंह खोले ना, जो अंदर नजर आता है वो एक लटक रहा होता है ताल, उससे अंदर आपको पता भी नहीं है कि कौन कौन से रास्ते हैं जहां से खाने ने गुजरना है। और आप अपनी मर्जी जब होगी जहां रोक लेंगे खाने को, नहीं, अब वो हमारे काबू से निकल गई बात। तो हमारा जो अपना गला है जिससे खाना मुंह के अंदर जाना है वो तक हमारे कंट्रोल में नहीं है। और अगर हो जाए ना कब्ज, जो हमारा अंदर खाना है हमारा ये भी कंट्रोल नहीं है कि हम उसको बाहर निकाल सकें, इतना तक भी हमारा कंट्रोल नहीं है। तो ये जो हमारा जिस्म है, जब ये हमारा है ही नहीं तो फिर हमें दिया हुआ है, जब हमारा नहीं है तो फिर हमारी मर्जी चल नहीं सकती इस पे। जिसने दिया है वो बताएगा कि इसका क्या इस्तेमाल करना है। और चूंकि उधार दिया है, तोहफा नहीं दिया, तोहफा मिलेगा जन्नत में जाके, वो तोहफा होगा, जो मर्जी करो। अल्लाह फरमाएंगे जो मर्जी करो, जो दिल करेगा करो। अभी अल्लाह ने नहीं फरमाया जो दिल करता है करो, अभी अल्लाह ने ऐसी बात नहीं की है, क्योंकि हमें अभी दुनिया के अंदर जो रिसोर्सेज मिले हैं वो उधार मिले हैं, और अल्लाह ने हमारे दिल में ये ये कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस डाला हुआ है कि हम एंड को प्रेफर करेंगे बिगिनिंग के ऊपर और हम लॉन्ग टर्म को प्रेफर करेंगे शॉर्ट टर्म के ऊपर। अब आपको इस दुनिया में कितना अरसा रहना है कुछ पता नहीं है, लेकिन अगर हम एवरेज बात कर लें साठ साल, उस साठ साल में से भी ना आप अपने जो दस पंद्रह साल बीस साल गुजार चुके हैं वो अब गए, वो अब जा चुके हुए हैं। हम आज जहां खड़े हैं आपकी जिंदगी के बीस साल इक्कीस साल गुजर गए हुए हैं, तो वो तो हो गया जो होना था। अब रह गए चालीस साल, उनमें से भी आखिरी दस तो निकाल दें, वो तो बीमारियों की दवाइयां खाते गुजरेंगे, वो तो खानदानों की टेंशनें, वो तो बच्चे भी आते आपको पता नहीं चलेगा आपका वक्त गुजर जाना है। पीछे रह गए कम करके तीस साल, उन ती, उस तीस साल में से अभी आपने चार साल सीए में और लगाने, और हो सकता है पेपर ना पास हो तो चार, पाँच, छह लग सकते हैं। फिर जो इकोनॉमी के हालात हैं, उस इकोनॉमी के हालात में पता नहीं बिजनेसेस कब स्टेबल हो सकें, आपको अच्छा कैरियर मिले ना मिले, आपको कुछ अच्छा स्ट्रगल करना पड़ेगा, लेकिन आप वो स्ट्रगल करने के लिए तैयार हैं। आप तैयार हैं वो स्ट्रगल करने के लिए। आप ये स्ट्रगल क्यों कर रहे हैं? ये जो सीए की स्ट्रगल है आप क्यों कर रहे हैं? अच्छा कैरियर के लिए ना। आप अपनी जिंदगी के 20 साल गुजार चुके, और सिर्फ जिंदगी नहीं जवानी के शुरू के 20 साल वर्सेस आखिरी 20 साल बराबर नहीं है, और आप मजीद आगे 5-6 साल लगाने को तैयार हैं और बिल्कुल तैयार हैं। आप अपनी जिंदगी के प्राइम 5-6 साल लगाने को तैयार हैं उस कैरियर को बनाने के लिए जो आपको पता भी नहीं है कि होगा कि नहीं होगा। 25-26 साल की जिंदगी लगा दी, क्या गारंटी है कि आप उससे आगे जिंदा रहेंगे? नहीं गारंटी। चलो जिंदगी अगर हो गई कि 60 साल की गारंटी है, क्या गारंटी है कि इस 25-26 साल की मेहनत करने के बाद आपका कैरियर बन जाएगा? कोई गारंटी नहीं है। क्या गारंटी है कि आप में बहुत टैलेंट है फिर भी आपको स्टार्ट मिल पाएगा? ये जो पाकिस्तान के 11 खिलाड़ी खेलते हैं, बल्कि चलो पाकिस्तान के तो सिस्टम ही खराब है, बेहतरीन सिस्टम कहां होगा, किस टीम का? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया, क्या ऑस्ट्रेलिया में जो 11 खिलाड़ी खेलते हैं, क्या वाकई वो ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन के बेहतरीन 11 खिलाड़ी हैं? नहीं, उनमें भी पता नहीं कितने ऐसे होंगे जिनको पोटेंशियल अपना शो करने का मौका ही नहीं मिलता होगा, उनको एक्सपोजर ही नहीं मिल पाता होगा, ट्रायल होते होंगे और उस दिन वो पहुंच ही नहीं पाते होंगे। जिन अकेडमीज में वो खेलते होंगे, क्योंकि अकेडमीज ही होती हैं जहां से आगे क्लब्स होते हैं, क्लब्स बेसिकली जो आगे खिलाड़ी को फिर आगे लेके जाते हैं, हो सकता है वो इतने पैसे ही ना रखता हो कि उस क्लब में जा सके, पोटेंशियल है। अब वो मेहनत भी बचपन से क्रिकेट खेलता आ रहा था, लेकिन इतनी मेहनत करने के बावजूद एंड रिजल्ट ये निकला कि वो टीम में नहीं आ सका। यानी इतनी मेहनत कर रहा है वो दुनिया हासिल करने के लिए, और ये भी कंफर्म नहीं है कि दुनिया मिल भी जाएगी उसको। नींद आ रही है? आप लोग आ, साल डेढ़ साल लगा चुके, और एक एवरेज सीए का स्टूडेंट पांच छह साल तो आराम से लगाता है ना। देखें पांच साढ़े पांच तो मिनिमम है, वो तो वैसे ही छह सात आठ साल नॉर्मल लगते हैं। ये नॉर्मल स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूं, अच्छे स्टूडेंट्स हों तो साढ़े पांच छह साल में कंप्लीट कर लेते हैं। बहुत ही कोई एक्स्ट्रा हो कि साल के अंदर अंदर कैफ करे, चलो पांच साल में उसने पूरा कर लिया, लेकिन नॉर्मली छह सात आठ साल जवानी के सीए में लगाएंगे, और उसके बाद सीए करने के बाद आपको हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से सदर वजीर आजम बना दिया जाएगा? नहीं, आप फिर स्ट्रगल करना शुरू कर देंगे। और स्ट्रगल क्यों कर रहे होंगे? पैसा कमाने के लिए। और बल्कि इतनी स्ट्रगल कर रहे होंगे कि मैं तो इसको लिटरली कहता हूं कि आप गधे की तरह काम कर रहे होंगे। आप पहले मेहनत कर रहे हैं, पांच छह साल जिंदगी की जवानी के लगा रहे हैं आप, जवानी, और उन छह साल की मेहनत करके जो हासिल करना चाह रहे हैं कंफर्म भी नहीं है कि मिलेगा कि मिलेगा, और अगर मिल भी जाए तो उसको सीए करके आपने क्या करना था?
आगे कैरियर ही बनाना था ना, सीए भी कर लिया, पता नहीं कैरियर ही नहीं बन पा रहा। चलो पैसा भी कमा लिया, कोई ऐसी बीमारी लग गई कि आप जो सारी फैसिलिटीज एंजॉय करना चाहते थे वो ही नहीं कर पा रहे। ऐसे अमीर सक्सेसफुल लोग इस दुनिया में हैं जिनकी फैमिली लाइफ नहीं है। ऐसी बहुत सी मशहूर मिसालें हैं जिन्होंने अल्टीमेटली खुदकुशी की है। ऐसे मशहूर लोग मौजूद हैं, अमीर लोग मौजूद हैं जिनके पास बज़ाहिर सारी फैसिलिटीज मौजूद हैं, लेकिन उन्होंने खुदकुशी की है। तो कोई खुदकुशी तभी करता ना जब उसकी एक्सट्रीम डिसअपॉइंटमेंट, डिप्रेशन होगा, तभी तभी वो भागेगा। यानी जिन ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए हम रिसोर्सेज को तलाश कर रहे होते हैं, वो रिसोर्सेज उन लोगों के पास मौजूद हैं, फिर भी खुदकुशियां कर रहे हैं। इसका मतलब उन रिसोर्सेज को हासिल करने के बाद वो कामयाब नहीं हुए, उनको सेटिस्फैक्शन नहीं हुई। फिर हम कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, हम जिस तरफ दौड़ रहे हैं, जो हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, गड़बड़ हो रही है, क्योंकि पैसा ही हासिल करना चाह रहे हैं ना हम लोग। आप लोग सीए करके कैरियर बना रहे हैं, किस लिए? पैसा ही कमाना है ना। अच्छा, पैसा कमा लेंगे तो पैसे को खाएंगे, पैसा कमाने से क्या होगा? पैसा इस्तेमाल करेंगे गुड सर्विसेज लेने के लिए। अच्छा, गुड सर्विसेज ले ली आपने, गाड़ी खरीद ली, फिर आगे चलाएंगे उसको, चला ली साल, दो साल, तीन साल, पांच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, अब आप बूढ़े हो गए, ड्राइवर ड्राइविंग से मना कर दिया डॉक्टर ने, फिर आगे खत्म हो गई बात, ड्राइवर रख लिया, बीमार हो गए, घर से बाहर नहीं निकल सकते, खत्म हो गई बात। जितना पैसा, चलो घर था, आपने अच्छा घर बनाया। अच्छा देखें, आ, मैं आपको ये जो बात बता रहा हूं उसका चूंकि एक डेफिनेटली इसका कॉन्टेक्स्ट ही दीन के हिसाब से आपको जो मैसेज देने का मकसद है, तो इसलिए जब आप इसमें गंदे मजाक बीच में लाएंगे ना, तो वो आपको तो अफेक्ट कर ही रहे हैं, जिनकी जब आपकी आवाज़ मुझ तक पहुंच रही है तो जो आपके आसपास पांच छह लोग बैठे हैं उन तक तो पहुंच ही रही है। और आपके एक दो लोगों के आपस में गंदे मजाक करने से, मैं ना पैदाइशी इतना नहीं हूं, मैं आपकी उम्र से गुजरा हुआ हूं, मुझे पता होता है कि जब कोई मुस्कुरा के खुसर पुसर करके साथ वाले को क्या कह रहा है और वो साथ वाला हंस रहा है, तो डेफिनेटली उनकी बात क्या थी मुझे पता है। जो कोई जू मानी बात करता है ना, डुअल मीनिंग, मैं इस एज से गुजरा हुआ हूं, ये दाढ़ी मैंने अब रखी है। तो इसलिए बेटा जब इस चीज का मकसद है ना, अगर आपको मसला है तो चले जाइए उठ के, कोई मसला नहीं है, आप चले जाइए, मैंने जबरदस्ती तो बुलाया भी नहीं। अगर किसी को लगता है ना कि सर ने कोई चाय पानी देना था तो नहीं है, वो कोई नहीं है। लेकिन ये काम नहीं करो यार कि अगर आप बीच में कोई ऐसा गंदा मजाक कर दोगे ना तो वो जो आपके इर्द गिर्द लोग भी बैठे ना वो अफेक्ट होंगे उससे, तो वो सारा पर्पज ही खराब हो जाता है। पता नहीं मैं क्या बता रहा था।
हाँ जी। अब आपने पैसा कमाया, इंसान पैसा क्यों कमाता है? अब जैसे मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, तो मेरे गोल्स में क्या शामिल था कि अपना घर बनाना है, बना लिया, अपनी गाड़ी होनी चाहिए, फैमिली लाइफ होनी चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह है, अच्छा खाने पीने को अल्हम्दुलिल्लाह मिल रहा है। लेकिन जो घर चाहिए था, घर चार दीवारी, वो किस लिए चाहिए था? रहने के लिए, सुकून के लिए, यानी हमें सुकून चाहिए था। ऐसे कितने लोग होंगे जो घर के मालिक हैं लेकिन उनकी फैमिली लाइफ इतनी डिस्टर्ब है कि घर में लड़ाइयाँ ही चलती रहती हैं, तो वो घर ने उनको क्या सुकून दे दिया? महंगे से महंगा, कंफर्टेबल से कंफर्टेबल गद्दा खरीदा, बेड, अच्छा कंफर्टेबल फर्नीचर के सोएंगे, आराम करेंगे, थकन उतरेगी, नींद आएगी। उसको ऐसी टेंशन पड़ी हुई है बिजनेस की कि दवाइयां खाता रहता, उसको नींद नहीं आती, तो बेड खरीदने से क्या हो गया? महंगे से महंगा खाना खाना अफोर्ड कर सकते हैं क्योंकि पैसा चाहिए था, लेकिन ऐसी बीमारी लग गई कि वो खाना वो खा ही नहीं सकता। ऐसी बीमारी लग गई कि वो खाना उसके अंदर जाता जरूर है लेकिन बीमारियां बननी शुरू हो जाती हैं, तो क्या फायदा हुआ महंगे खाने का? तो हम इस वक्त भाग किस चीज के पीछे रहे हैं? पैसे के लिए, क्योंकि हमें लग रहा है कि पैसे से काम बनने शुरू हो जाएंगे, इसीलिए भाग रहे हैं ना। पहले तो मैं इसी को यही गलत साबित करता हूं, यही हो रहा है हमारा इम्तिहान। हमें लग रहा है कि काम पैसे से बनने हैं। एक मिसाल देखें, ये इधर मैंने रिमोट से ऐसे ऑन किया, एसी ऑन हो गया, और आपने देखा अच्छा ये रिमोट चाहिए, एसी, अच्छा रिमोट, एसी ऑन हो जाता है। अब आपने कल को अपने घर एसी लगाना था, आप एसी खरीद के लाए, आपने दीवार पे एसी लगवाया और रिमोट से ऑन कर रहे हैं तो ऑन ही नहीं हो रहा। पता लगा बिजली का तो कनेक्शन ही नहीं लिया आपने, क्योंकि आपको नजर क्या आ रहा था, नजर कि एसी लगता है, उसका रिमोट होता है, बटन दबाते हैं तो चल पड़ता है। ये तो हमें नजर आ रहा है। असल में एसी क्या चल रहा है, वो जो बिजली का मैसेज उस तक पहुंचा ना, उससे एसी चला है। तो हमें क्या लग रहा है कि हमें लग रहा है कि पैसे से हो रहा है, खाने से भूख मिट रही है। असल में खाने से भूख नहीं मिट रही है, उस खाने को अल्लाह का हुक्म है कि भूख मिटाओ तो भूख मिटा रहा है। पानी से प्यास बुझ रही है, असल में पानी से नहीं बुझ रही है, अल्लाह का पानी को हुक्म है कि प्यास बुझाओ तो प्यास बुझ रही है। ये हम हैं जो नाफरमान हैं, वरना अल्लाह की सारी मखलूक अल्लाह के ताबे है। इसकी कुरान पाक से मिसाल देता हूं। कुरान पाक में वाक़या हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के इनिशियल डेज का, तालूत और जालूत का एक वाक़या है कुरान पाक में। उसमें ना जो तालूत वो बादशाह था एक, जो उस कौम की दुआओं से ही मिला था, यानी अल्लाह से उन्होंने अपने पैगंबर से दुआएं करवाई थी कि जी हमें कोई लीडर मिले, होगा जालूत को जालिम किस्म का होगा, तो वो दुआओं से ही उनको मिला था, अल्लाह ने उनको चुना था और उसको लीडर बना दिया था। उस पर भी एक बहस थी कि जी तालूत कहाँ से आ गया, तो कहे जी नहीं अल्लाह ने चुना है इसको। अब उसको लीड करना था, जंग के लिए जाना था।
अल्लाह की तरफ से पैगाम आया कि अल्लाह तुम लोगों की आजमाइश करने वाला है पानी से। अच्छा, पानी से आजमाइश से क्या मुराद है? आजमाइश, टेस्ट, टेस्ट होता ही वही। अच्छा, जो मुश्किल सवाल होते हैं एमसीक्यूज, मुश्किल क्यों लगते हैं? वो ट्रिकी होते हैं, ट्रिकी जो नजर आ रहा होता है वो होता नहीं है, तो ये मुश्किल चीज है। तो उनकी पानी से मुश्किल आजमाइश होने वाली थी। अब जो आजमाइश होने वाली थी वो आजमाइश लेनी अल्लाह ने थी चूंकि, तो वो आजमाइश कैसे हुई? जब वो पानी के करीब पहुंचे तो उनकी प्यास बढ़ गई होगी। बज़ाहिर उनको क्या करना चाहिए था? क्यों? क्योंकि प्यास पानी से बुझती है, ये है ज़ाहिरी असबाब। लेकिन चूंकि अल्लाह ने फरमाया था कि नहीं, पानी नहीं पीना, हाँ थोड़ा सा चुल्लू भर पीना है तो पी लो, पानी नहीं पीना, क्योंकि अल्लाह फरमा रहे हैं ना कि नहीं पीना। अब बंदा बहस करे, अल्लाह जी कैसी बात करें, मैंने तो पानी पीना, उससे प्यास बुझनी है। प्यास बुझानी किसने? अल्लाह ने। जब अल्लाह मना कर रहे हैं तो इसका मतलब पानी में प्यास बुझाने की ताकत नहीं है, रिमोट में एसी चलाने की ताकत नहीं है। एसी को बिजली का पैगाम पहुंचेगा तो एसी चलेगा। तो ये जो बिजली का पैगाम पहुंचना ना, ये अल्लाह का हुक्म है। अल्लाह का हुक्म पहुंचेगा तो जाहिर नजर आने वाली चीज चलेगी। अब जिन लोगों को यकीन नहीं था और उन्होंने कहा नहीं हमने तो पानी पीना है, तो कभी आपने इस चीज को ऑब्जर्व किया हो कि जब आप खेल के, या चलो इफ्तारी के टाइम पे भी, जब बिल्कुल बस हुई होती है, खेलने से मिसाल ले लेता हूं, जब आप लोग बहुत खेलते हैं, खेल खेल के ग्राउंड में क्रिकेट खेल खेल के प्यास शदीद लगी हुई है, फिर पानी पहुंचा तो पेट को कुआं समझ के पानी उंडेलना शुरू कर देते हैं ना, और प्यास ही नहीं बुझ रही होती। तो उन लोगों के साथ यही मामला हुआ, चूंकि पानी से प्यास नहीं बुझनी थी, अल्लाह का हुक्म था, वो पानी पीते गए पीते गए पीते गए। अब आप जब इफ्तारी में ठीक ठाक किस्म का पेट में ठूंस लेते हैं तो उसके बाद क्या होगा? वहीं पड़ जाएंगे, वहीं पड़ जाएंगे। इतना ज्यादा ओवर इनटेक कर लिया होगा कि आप में आगे बढ़ने की हिम्मत ही नहीं होगी। तो उन लोगों के साथ भी यही हुआ। कुछ लोग थे, कुछ लोग जो अल्लाह का हुक्म मान गए, और अल्लाह का हुक्म मान गए क्योंकि उनको यकीन था कि प्यास किसने बुझानी है, अल्लाह ने। उन्होंने थोड़ा सा पानी पिया, अब उनमें एनर्जी बाकी रही, बाकियों की बस हो गई। अब उन बाकियों के साथ क्या हुआ वो तो कुरान पाक में नहीं है, लेकिन आगे फिर उसके ज़ैली वाक़यात होते होंगे कि उनके साथ बाद में क्या हुआ। लेकिन जो कुरान पाक वाली बात बता रहा हूँ, ये जो थोड़े से लोग थे जिन्होंने बात मानी थी, अल्लाह ने इन्हीं के साथ अपनी मदद शामिल की और इन्होंने जालूत के लश्कर को शिकस्त दे दी, और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत का कत्ल किया था। अब ये कुरान पाक का वाक़या बताया मैंने आपको। हम लोग जो अभी तक जिंदगी की सारी एफर्ट्स कर रहे हैं, अच्छा क्योंकि अब पाँच दस मिनट में मगरिब होने वाली है, मैं समेटने की कोशिश करता हूँ। क्या बोल रहा था?
आ, बिल्कुल भूल गया। अभी क्या बात की थी मैंने?
जालूत के बाद
हाँ जी, हम लोग जो अभी तक अपनी सारी एफर्ट्स कर रहे हैं ना, सारी की सारी एफर्ट्स, हम वो एफर्ट्स हासिल एफर्ट्स कर रहे हैं रिसोर्सेज हासिल करने के लिए, और हम इतनी एफर्ट किए जा रहे हैं कि बस किसी तरह हमारे पास रिसोर्सेज आ जाएं। हालांकि ये भूल रहे हैं कि इन रिसोर्सेज में असर किसने डालना है? अल्लाह ने। अब इसमें इम्तिहान क्या है? चूंकि जिंदगी में अगर हमारे पास कोई मकसद नहीं होगा तो हम क्या करेंगे? हम जानवर बन जाएंगे। और जो हैं भी बहुत सारे हमारे माशरे के अंदर हैवान मौजूद हैं जो सिर्फ अपनी ख्वाहिशात पूरी करते हैं और रिसोर्सेज का इस्तेमाल करते हैं। मकसद ज़रूरी है, वरना हम जानवर बन जाएंगे। मकसद कौन बताएगा? अगर हमारे अपने रिसोर्सेज हैं तो हम खुद डिसाइड करेंगे, अगर नहीं तो जिसने हमें रिसोर्सेज उधार दिए हैं, तोहफा नहीं दिया, उधार दिए हैं, वो बताएगा इनका क्या करना है और उनमें सक्सेस कैसे होगी ये भी वही बताएगा। तो अल्लाह ने क्या फरमाया? दुनिया में हमें ऐसे नहीं भेजा है। अल्लाह फरमाते हैं इसलिए भेजा है ताकि मेरी इबादत करो। अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए भेजा है। और अगर अल्लाह ने भेजा है, इबादत का मतलब सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ नमाज पढ़ना नहीं होता, वो तो एक इबादत का तरीका है। जैसे आप स्टूडेंट्स हैं, आपको कहा जाता है कि अगर पेपर पास करना ना तो पढ़ना पड़ेगा। Does it mean, does it only mean के क्लासेस में बैठना पड़ेगा, क्लासेस अटेंड करनी पड़ेंगी? नहीं, पढ़ना एक ओवरऑल पढ़ाई है, क्लासेस में आना उसका एक तरीका है, और उसके अलावा भी बहुत कुछ है। आपको टेस्ट देने पड़ेंगे, आपको घर में रिवीजन करनी पड़ेगी, अपने आप को बार बार फोकस रखना पड़ेगा। सिर्फ क्लासेस अटेंड करने से पास हो जाएंगे नहीं, आपको बार बार फिक्र रखनी पड़ेगी, पेपर पेपर पेपर, एग्जाम, तैयारी तैयारी तैयारी, बार बार फिक्र रखनी पड़ेगी। क्लासेस अटेंड करना उसका एक तरीका है। तो नमाज, रोजा ये एक तरीका है जो हमें अल्लाह के करीब करता है। इबादत से क्या मुराद है? इबादत का मतलब होता है बंदगी। अल्लाह हम आपके अब्द हैं, जो आप कहेंगे हम वो करेंगे, ये है इबादत। यानी अल्लाह ने चूंकि रिसोर्सेज हमें उधार दिए हैं, देखें जो चीज़ उधार दी जाती है ना वो वापस भी ली जाती है, वो वापस भी ली जाती है। तो हमसे ये रिसोर्सेज वापस लिए जाने हैं। और मैं इतनी खुल के बात तो नहीं करूंगा, ज़रूरी नहीं कि आप सब इन चीज़ों से वाकिफ़ हों, मैं बस ढके छुपे अल्फाज में बात करूंगा कि अगर इंसान को ज़रा भी गरूर हो ना तो वो अपनी सिर्फ तख्लीक के मरहले को सोच लेना, उसकी औकात वहीं नज़र आ जाती है, वहीं उसकी औकात सारी साफ नज़र आ। और शायद अल्लाह ने रखा ही इसीलिए है, ये अल्लाह ने तरीका ही इसलिए रखा है कि इंसान तेरी औकात क्या है।
ये तो तेरी औकात है। अब अल्लाह ने जो हमें रिसोर्सेज दिए हैं, रिसोर्सेज, उन रिसोर्सेज को अल्लाह ने दिया है उधार, और जब उधार दिया जाता है तो उसको वापस भी लिया जाता है। अल्लाह ने हमसे वापस लेने हैं, और ये हमारे ईमान का हिस्सा है कि अल्लाह ने वापस लेना है। अल्लाह ने जब वापस लेने हैं तो अगर उधार दिए थे तो किसी मकसद से दिए थे, और उस मकसद में kamiyabi होगी तो अल्लाह राज़ी हो जाएंगे, kamiyabi नहीं होगी तो अल्लाह नाराज़ हो जाएंगे। और मकसद में kamiyabi के रूल्स किसने बताने हैं? अल्लाह ने बताने हैं। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए, उनकी पूरी ज़िंदगी, पूरी सुन्नत के ज़रिए, बल्कि मैं चलें कुरान पाक की अगर बात कर लूँ ना, अब तो ऐप्स मौजूद हैं, आप एक काम करना, अच्छा मैं बात को समेटने की तरफ आता हूँ। पॉइंट तो मैंने बहुत सारे जो बताने थे वो कन्वे तो मैंने कर दिए हैं, बात समेटने की तरफ आता हूँ। जाग रहे हैं ना थोड़े बहुत?
कोई सवाल पूछना है किसी ने? नहीं। एक, ठहरो भी एक। कोई सवाल पूछना चाहता हूँ। मेनली इस टॉपिक से रिलेटेड और ये भी जहन में रख के पूछना कि मैं मुफ्ती नासिर अब्बास नहीं हूँ। तो कोई बहुत गहरे सवाल मत पूछना मसाइल से रिलेटेड। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अच्छा हो सकता है पूछना शुरू करें तो और भी पूछ लें। आ, ये चार पांच मुझसे अलग चाहे पूछ लेना, लेकिन अगर ज़्यादा लोगों ने पूछने हुए या अगर आपकी बस नहीं हो गई है तो एक ऑप्शन ये है कि मैं मैक्सिमम दस मिनट में बात समेट के ख़त्म कर दूं। जो चार पांच लोग पूछना चाहें मुझसे नमाज के बाद पूछ लेना। दूसरी ऑप्शन ये है कि अगर बिल्कुल मरने वाले नहीं हो गए और को आधा पौना घंटा और ज़िंदा रह सकते हैं तो नमाज पढ़ के हम दोबारा मिल सकते हैं। हाँ जी, नमाज की ब्रेक कर लें? चलें नमाज की ब्रेक कर लें। हाँ जी, इतने ही रह गए? अच्छा, बंद करना है? अभी लोग बढ़ेंगे ना, फिर वो फिर से घुटन शुरू हो जाएगी। नींद आ रही है?
No sir. हाँ सर, आप सुनिए बंद कर देना।
चलें जल्दी बैठे, फिर मैं बस कंक्लूड करनी है बातें। अच्छा, वो फ्लो तो फ्लो तो टूट गया, लेकिन मैं जो मैसेज देना था वो मैं अब कंक्लूजन की तरफ जाता हूँ। अल्लाह ने हमें रिसोर्सेज दे के भेजा है दुनिया में, और अल्लाह ने जो रिसोर्सेज दिए हैं वो उधार दिए हैं। उधार, जब उधार किसी ने दिया होता है ना तो ही वापस लेना होता है। अगर हमारा जिस्म हमारा होता, सारी मर्जियां हमारी होती, तो जिसका जब तक जिंदा रहने का दिल करता वो रहता।
लेकिन कोई अपनी मर्ज़ी से मरता है। इवन के जो खुदकुशी करने वाला होता है ना, वो भी अपनी मर्ज़ी से नहीं मर रहा होता। उसकी मौत का वक्त होता है तो उसकी मौत आ जाती है। और अगर किसी की मौत का वक्त आ गया है और वो आराम से घर बैठा हुआ है, वहीं बैठे बैठे उसका दिल बंद हो जाएगा। बल्कि कुछ अजीब अजीब से इंसिडेंट्स ऐसे वीडियोस में देखने को मिलते हैं, यानी एक बंदा पैदल जा रहा है और वो सड़क की उस साइड पे किसी ट्रक का एक्सीडेंट हुआ, उसका टायर टूटा, वो घूमता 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 चलता चलता आके इसके सर पे इधर लगा और वो बंदा मर गया। तो इसी तरह से आ, कोई आ, जो ऊपर वाले फ्लोर से कोई चीज़ गिरी, कोई कोई फर्नीचर गिरा, कोई बंदा उसी वक्त नीचे से जा रहा था, उसके ऊपर गिर गया। तो जिसका मौत का वक्त है ना, वो अल्लाह ने डिसाइड करना है। तो जब हम अपनी मर्ज़ी से यहाँ रह नहीं रहे, जब अपनी मर्ज़ी से यहाँ आए नहीं हैं, अपनी मर्ज़ी से यहाँ से जाना नहीं है, और जो हमें दिया गया है वो हमसे वापस ले लिया जाना है, तो फिर हम इसके मालिक नहीं हैं। हमें इस सारे रिसोर्सेज का इस्तेमाल वैसे करना पड़ेगा जैसे इन रिसोर्सेज के देने वाले की मर्ज़ी है, और वो अल्लाह ने ही बताना है। और चूंकि हमें हम मकसद से भेजा गया है, अल्लाह ने हमें ना एक मकसद से भेजा है, और मकसद ये है कि अल्लाह के हुक्म को मान के चलना है। और अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा था तो ये फरमा के भेजा था, समरी है उसकी, कुरान पाक का वाक़या है कि एक वक्त तक तुम्हें दुनिया में ही रहना है। माफ़ी मिल गई थी, माफ़ी मिल गई थी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाला गया था, माफ़ी मिल गई थी, लेकिन फिर भी फ़ौरन जन्नत में नहीं बुला लिया गया। एक टास्क दे दिया कि तुम्हें यहाँ रहना है और मेरी हिदायत पहुँचती रहेगी, उसको मानते रहना। जो हिदायत मान लेगा उसको ना कोई गम होगा ना खौफ होगा। तो अल्लाह ने हमारे यहाँ रहने का मकसद हमें कुरान पाक में बता दिया कि हमने यहाँ रहना है गिवन रिसोर्सेज के साथ, गिवन टाइम के साथ, और वो करना है जो अल्लाह ने हुक्म दिया है। हाँ, जब आपको अब्बा ने यहाँ पढ़ने भेजा है तो क्या आप खाना पीना सोना सब छोड़ देंगे, सिर्फ पढ़ाई करेंगे? नहीं, खाना पीना भी होगा, लेकिन उतना होगा जितना आपके अल्टीमेट गोल के लिए जरूरी है। अगर आपको कोई मकसद ना दिया जाता तो भी आप यहां आकर खा पी रहे होते, सो रहे होते, जिनसी ख्वाहिशात पूरी कर रहे होते, तब भी यही कर रहे होते। लेकिन अब आपको अगर मकसद पता चल गया तो अब आप खाना पीना छोड़ नहीं देंगे, लेकिन उतना खाएंगे जितना आपकी पढ़ाई के लिए जरूरी है। जो आपके अल्टीमेट गोल को अफेक्ट करता होगा वो खाना नहीं खाएंगे, जो आपके अल्टीमेट पढ़ाई के गोल को अफेक्ट करता होगा उतना नहीं सोएंगे, वरना सर्दियों में नींद ज्यादा आती है, एग्जाम्स में नींद किधर जाती है, गायब हो जाती है ना, क्योंकि उस वक्त नींद से ज्यादा आपकी पढ़ाई जरूरी होती है। तो आपके अल्टीमेट गोल में जब नींद हाइल हो रही होती है, आप नींद को छोड़ देते हैं। तो ये हमारा दुनिया में इम्तिहान है कि अल्लाह ने हमें रिसोर्सेज दे के भेजा है, और इम्तिहान किस लिए है, यानी इसमें इम्तिहान वाली क्या बात है? अल्लाह ने कह दिया मानना है। इम्तिहान वाली ये बात है कि हमें अल्लाह नजर नहीं आ रहे।
इम्तिहान वाली ये बात है कि हमें जन्नत दोज़ख अभी नज़र नहीं आ रही। आप लोग, मैं टीचर की बात कर रहा हूँ, आप लोग मेरी बात क्यों मान रहे हैं? मेरे पढ़ाए हुए से आपने पेपर पास कर लिया है? नहीं। क्यों मान रहे मेरी बात? कैसे पता हो जाएगा? जी। एग्जाम्पल्स मौजूद हैं, इसलिए आपको यकीन बनना शुरू हो गया। और अगर पहली दफा पढ़ा रहा होता कोई टीचर, उसका तो रिजल्ट मौजूद नहीं है, फिर उस पर लोग कैसे भरोसा करते? ट्राई करते, लेकिन जो ट्राई करने आते वो वहीं क्यों रह जाते? हम्म अच्छा पढ़ाते को कैसे फैसला करते? वो मतलब लतीफ़े सुनाते हैं तो बच्चे रुक जाते।
वो यकीन दिला देते वो यकीन दिला देते।
हम्म वो कैसे यकीन, मतलब आप क्यों यकीन कर लेते हैं टीचर की बात पे? उनकी बातों में आपकी अकल के मुताबिक दम होता। वो जो पढ़ा रहे होते आप कहते हैं हाँ बात तो सही है। ये जब मैं टीचिंग में आया ना, तो मुझे इस तरह लॉन्च किया था कि मुख्तलिफ क्लासेस के अंदर एक एक टॉपिक दे के भेजा था, और वो एक कैश फ्लो का टॉपिक था, मुझे याद है, वो टॉपिक दे के भेजा था। मेरा ख्याल है तीन चार सेक्शन में मैंने वो बस कैश फ्लो का टॉपिक पढ़ाया था। अब वो जो कैश फ्लो का टॉपिक पढ़ा के मैं गया, और उस तीन दिन के अंदर ही, बल्कि एक सेक्शन है तो ये कहते सर आप ही पढ़ाना शुरू कर दें, जो हमारे मेन टीचर हैं सर आप ही पढ़ाना शुरू कर दें। फिर उस सिर्फ वो जो सैंपल पढ़ाया था उसकी बेस पे बाद में नहीं जी इनसे पढ़ना है, इनकी क्लास में एडमिशन लेना है। अब जिसने सिर्फ तीन दिन पढ़ा था वो तीन दिन में कन्विंस हो गया कि बाकी भी इनसे पढ़ना ठीक है, कन्विंस हो गया ना। तो आप कब यकीन कर लेते? या तो आपने रिजल्ट देखा होता, या फिर आप उनकी दस बातों से कन्विंस हुए होते, तो आपको लगता अच्छा बाकी नब्बे भी सही होंगी। क्योंकि अगर सारी की सारी सौ बातें बताने के बाद ही यकीन करना है तो भाई यकीन किस बात का हुआ? तो आपको दस बातें मैं बताता, आप उन पे यकीन करते, सैंपल सैंपल टेस्टिंग यही होती है, तो फिर यकीनन बाकी नब्बे बातें भी सही होती। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जहां अपनी पहचान कराई है वो लॉजिक से कराई है, अपनी पहचान लॉजिक से कराई है। क्या तुम गौर नहीं करते? क्या तुम पौधों का इस तरह से निकलना नहीं देखते? क्या तुम बारिशों का नहीं, यानी अल्लाह ताला ने लॉजिक बताई है। इंसान जब अकल सोचता है ना, तो वहां पर अल्लाह की, अल्लाह के वो पहचान लेता है, अगर पहचानना चाहे तो, कोई है, कोई तो है। जैसे आपको अगर यहाँ पर एसी लगा नजर आ रहा है तो इतनी अकल है कि कोई था जो उसको लगा के गया है। ये खुद से नहीं हो सकता, मतलब ये खुद से ऐसा तराशा गया नहीं, ये हो नहीं सकता, ये बिल्कुल हो नहीं सकता। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जैसे पत्थरों में कुछ ऐसी कुदरती सी शक्लें बनी नज़र आती हैं, या को रोटी पक जाती है <laughs> उसमें वो कुछ शक्लें ऐसी नज़र आनी शुरू होती हैं, सुबहान अल्लाह अल्लाह लिखा हुआ है। अब इस तरह की कुछ कुदरती सी नज़र आनी शुरू हो जाती हैं। लेकिन अगर कोई परफेक्शन के करीब हो तो फिर लगता है नहीं, खुद से नहीं हो गया ये, कोई है इसको बनाने वाला। तो अल्लाह ताला ने अपनी जो पहचान कराई है ना, और अपनी वादानियत का यकीन कैसे दिलाया है, लॉजिकली सोच के कि अगर एक इदारे को चलाने वाले दो लोग हों या दो से ज़्यादा हों, तो इदारा दरहम बरहम हो जाएगा। यकीनन एक है तो ही सब चल सकेगा, वरना तो सब उलट पलट हो जाएगा। तो इससे अल्लाह ने अगेन लॉजिकली अपनी वादानियत बताई। तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जो जो निशानियां बताई वो अकल में आती थीं। अब जब एक बार ये ईमान ले आए ना कि हाँ बात तो सही है, फिर अल्लाह ने नबी भेजने शुरू करिए। और नबी भी जो भेजे वो नबी पहले अपना यकीन दिलाते थे, फिर अगली बात रखते थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनसे भी पहले सारे नबी कोई मोजज़ा लेके आते थे। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का पहला ही मोजज़ा यही था कि वो बच्चा होके ही बात करते थे, वो बच्चा होके ही बात करते थे। ये मोजज़े वाली बात थी। जब उनको लगता था अच्छा कुछ, अब जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है, उन पे सारे जादूगर ईमान ले आए थे, क्योंकि जादूगरों को पता लग गया था कि ये जादू नहीं है। फिरौन को नहीं पता चला था, लेकिन जादूगरों को पता चल गया था। तो पहले वो मोजज़े से अपना साबित करते थे, फिर अगली बात करते थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम देने से पहले क्या किया, चालीस साल उनमें गुजारे। जब लोगों को यकीन हो गया, जब आप सबने पहली बात की थी ना, तो यही की थी कि अगर मैं कहूं कि पहाड़ के पीछे से लश्कर आ रहा है तो यकीन करोगे? हाँ जी यकीन करेंगे, क्योंकि आज तक सच बोला था। तो पहले अपने आप को सच्चा साबित किया, फिर अगली बात सामने रख दी। तो अल्लाह ताला ने हमें पहले अपनी निशानियां दिखाई, जन्नत दोज़ख नहीं दिखाई। अब इम्तिहान ही इस बात का है कि अगर हमने उन निशानियों पे यकीन कर लिया तो बस ठीक है, हम जन्नत दोज़ख पे यकीन करके अल्लाह का हुक्म मानने लग जाएंगे। लेकिन अगर हम कहें कि नहीं हम यकीन नहीं करते, तो रिसोर्सेज तो अल्लाह ने वापस ले ही लेने हैं। जो उधार दिया है वो तो अल्लाह ने वापस ले ही लेना है। और फिर जब वापस ले लेना है, जब वापस बुला लेना है और वापस बुलाना है, वापस बुलाना है और हिसाब किताब होना है, ये हो ही नहीं सकता कि हिसाब किताब ना हो, क्योंकि अल्लाह इंसाफ करने, अगर अल्लाह पे ईमान है ना तो फिर बड़ा आसान है आखिरत पे ईमान रखना। अगर अल्लाह पे ईमान नहीं है तो फिर मुश्किल हो जाता है। अगर अल्लाह पे ईमान है और अल्लाह बहुत ही आदिल इंसाफ करने वाला है, तो दुनिया के अंदर तो इंसाफ हो ही नहीं रहा। जब दुनिया के अंदर इंसाफ नहीं हो रहा तो फिर अल्लाह काहे का इंसाफ करने वाला हुआ? क्योंकि अल्लाह ने दुनिया में रखा ही नहीं है इंसाफ। इंसाफ करना है अल्लाह ने आखिरत में। और ये जो मैं शुरू में आपको मिसालें बता रहा था ना कि आप लॉन्ग टर्म प्रेफर करेंगे शॉर्ट टर्म पे, और एंड अच्छा प्रेफर करेंगे स्टार्ट अच्छे पे। ये अल्लाह ने अंदर तबीयत डाली है, तभी तो प्रॉफिट लॉस, सेल्स ज़्यादा, एक्सपेंसेस कम, चलो चलेगा। लॉन्ग रन में फ़ायदा है, शुरू में नुकसान है, चलेगा। ये बिजनेस की बात है। बिजनेस वाले शुरू में लॉस बर्दाश्त कर लेते हैं, क्यों? बाद में फायदा। देखें ना, अल्लाह ने ये दिल में डाली है। अब जब ये दिल में डाल दिया है ना, तो अब हमने सोचना है कि क्या हमें दुनिया का फायदा चाहिए या आखिरत का फायदा चाहिए। दुनिया पहले है, आखिरत बाद में है। और अभी हमने क्या साबित किया था कि हम बाद वाले को प्रेफर करते हैं, अकल की बात है। दुनिया का फायदा अगर है तो गारंटी नहीं है कि है, आपको गारंटी नहीं है कि सीए करने के बाद हम ऐशियां करेंगे, है किसी को गारंटी? नहीं है। आप एफर्ट करते चले जा रहे हैं, 10, 20, 25, 30 साल जिंदगी के, जवानी के एफर्ट कर रहे हैं उस अगले 30 साल को अच्छा गुजारने के लिए, जो पता नहीं कि हैं कि नहीं है। चलो हैं, 30 साल की मेहनत कितने फायदे के लिए? 30 साल के फायदे के लिए। दुनिया की मेहनत 60 साल की, आखिरत अगर जीत ली तो कितने अरसे का फायदा? हमेशा, हमेशा, और वो भी अनरिस्ट्रिक्टेड, अनरिस्ट्रिक्टेड। जन्नत में जो दिल करेगा मिलेगा। अभी जो दिल करेगा वो नहीं मिलेगा, जन्नत में जो दिल करेगा मिलेगा। तो अभी हमने ये बिजनेस लॉजिक सोची कि हमें एंड अच्छा चाहिए, हम स्टार्ट की कॉस्ट पे एंड का बेनिफिट लेना चाहेंगे, तो दुनिया की कॉस्ट पे आखिरत प्रेफर करना चाहेंगे। हम शॉर्ट टर्म पे लॉन्ग टर्म प्रेफर करना चाहेंगे, और ये छोटा लॉन्ग टर्म नहीं है, अच्छा खासा लॉन्ग टर्म है। आप लोगों को अगर ये कहा जाता कि 30 साल की मेहनत में सीए करना है आपने, उसके बाद बस 2 साल का कैरियर है, तो करते सीए और नहीं दफा करो। मतलब 30 साल मेहनत करें और सिर्फ 2 साल का रिवॉर्ड, क्या करना है फिर? आप 5 साल मेहनत कर रहे हैं क्योंकि आपको 35 साल का रिवॉर्ड नजर आ रहा है, तो आप शॉर्ट टर्म की कॉस्ट बियर करने को तैयार हैं लॉन्ग टर्म के फायदे के लिए। तो एक चीज, हमें बाद में फायदा ज्यादा अच्छा लगेगा, दूसरी चीज हमें लॉन्ग टर्म चीज ज्यादा अच्छी लगेगी, वो भी बाद में हो तो। ये सिंपल लॉजिक अल्लाह ने हमें डाल के भेजा है और फिर आजमा रहे हैं कि क्या हम दुनिया में खुशियां हासिल करने के लिए मेहनत करते जाते हैं एट the cost of आखिरत, और वो भी यकीन नहीं है कि मिलेगा, लेकिन जो आखिरत की कोशिश करेगा ना, कंफर्म हिदायत मिलेगी, कंफर्म गारंटीड हिदायत मिलेगी। आप मेहनत करें, बहुत ही ज्यादा मेहनत करें, गारंटी है कि सीए हो जाएगा? नहीं। सीए हो गया, गारंटी है कि सक्सेसफुल कैरियर होगा? नहीं। अच्छा, जिसने बड़ी मेहनत की और वो सीए नहीं कर सका, तो यही बोलेंगे ना कि मेहनत जाया हो गई।
ऐसे ही है ना, बहुत मेहनत की सीए नहीं हो सका, मेहनत जाया हो गई। लेकिन दुनिया में जो हिदायत हासिल करने की मेहनत करेगा, गारंटीड हिदायत मिलेगी। जो आखिरत हासिल करने की कोशिश करेगा, कंफर्म आखिरत मिलेगी। तो एक अकल का सौदा कि हम दुनिया में वो करे जा रहे हैं, वो हासिल करने की कोशिश किए चले जा रहे हैं, अंधे होके, जो कंफर्म भी नहीं है कि मिलेगा कि नहीं मिलेगा, और अगर मिल भी गया तो पता नहीं उससे वो फायदा भी ले सकेंगे जो नहीं ले, जो लेना चाह रहे हैं। कैरियर से क्या फायदा लेना चाह रहे हैं, पैसे से क्या फायदा लेना चाह रहे हैं, गुड सर्विसेज ना, सुकून पता नहीं मिले ना मिले, इज्जत लेना चाह रहे हैं, पता नहीं मिले ना मिले, तो मेहनत करते चले जा रहे हैं वो हासिल करने के लिए जो पता नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा, और अगर मिलेगा भी तो बहुत अरसे तक नहीं रहेगा और आखिरकार खत्म हो जाएगा। वर्सेस वो मेहनत जो थोड़ी करनी पड़ेगी, और ऐसी भी नहीं कि कोयलों पे चलना पड़ेगा, ऐसा भी नहीं है कि कोयलों पे चलना पड़ेगा। दीन इस्लाम ऐसा है ही नहीं कि आपको बहुत घुट घुट के चलना पड़ेगा। जैसे स्टूडेंट है, अगर अच्छा स्टूडेंट, अच्छा स्टूडेंट जो सीए पास करना चाहता है, वो क्या क्या उसको करना चाहिए? सांस रोक के रहना चाहिए, है, खाना छोड़ना चाहिए? नहीं। कोयलों पे चलना चाहिए? नहीं। वो वो कर रहा होगा जो उसकी जिंदगी में सुकून ही ला रहा होगा। सुकून इन अ वे कि आपको अगर साथ साथ पढ़ने की आदत है तो एग्जाम के दिनों में टेंशन होगी आपको? नहीं। और साथ साथ पढ़ते जा रहे हैं तो आखिरी महीने में बहुत मुश्किल में होंगे? नहीं। अगर साथ साथ टाइम टेबल के हिसाब से पढ़ रहे होंगे तो टीचर की बातें समझ भी आ रही होंगी, होमवर्क साथ साथ कर रहे होंगे, क्लास वर्क साथ साथ कर रहे होंगे, टेस्ट पास कर लेते होंगे, सुकून में रहते होंगे। और आपको जो पढ़ने के लिए आठ दस घंटे मेहनत करनी पड़ भी रही है, आपको बुरी नहीं लग रही होगी। यानी कोई भी अच्छा स्टूडेंट जो अच्छा चल रहा होता है, रूटीन में एडजस्ट हो जाता है और पास हो जाता है, वो कभी भी अपने आप को ये नहीं कहता मैं बड़ी तकलीफ में हूं। वो सेट होता है उसके अंदर, वो मुतमईन होता है, क्योंकि उसको पता है कि वो जो एफर्ट कर रहा है ये टीचर्स के नसीहतों को फॉलो करके कर रहा है, तो स्टूडेंट लाइफ भी अच्छी गुजरेगी। सिर्फ ये नहीं कि सीए हो जाएगा, स्टूडेंट लाइफ भी सुकून में गुजरेगी। तो अल्लाह ताला ने अपने नबियों के जरिए, और हमारा ईमान ये है कि आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनके बाद कोई नबी नहीं आना। अगर अभी कोई और नबी आते भी तो वो आप सल्लल्लाहु के फॉलोअर होते जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम होंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने दोबारा आना है, हमारे ईमान का हिस्सा है, और जब उन्होंने दोबारा आना है तो वो मोहम्मदी उम्मत का हिस्सा बन के आना है। वो अपनी शरीयत नहीं लाएंगे, जो शरीयत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला चुके हैं उसके फॉलोअर बन के आएंगे। हाँ, करेंगे वो लीड, क्योंकि नबी हैं, लीड करेंगे, लेकिन वो एज अ नबी लीड नहीं कर रहे होंगे, एज अ मुसलमान लीड कर रहे होंगे। तो हमारे ईमान का हिस्सा है। मैं बिल्कुल मिस कर गया, मैं क्या बात कर रहा था। अम, <laughs> यार ऐसे बत्ती बंद हो गई। जी, जो अल्लाह ताला ने हमें दुनिया गुजारने के तरीके बताए हैं नबियों के ज़रिए, वो सिर्फ और सिर्फ आखिरत के हसूल के लिए नहीं है। उन पे चलेंगे तो दुनिया भी बेस्ट गुजरेगी। ऐसा नहीं है कि कोयलों पे चलना पड़ेगा। हाँ, ख्वाहिशात ज़रूर दबानी पड़ेंगी, लेकिन वो ख्वाहिशात का दबाना हमारे लिए ही अच्छा होगा। सिर्फ ये नहीं कि जन्नत में जाना होगा, दुनिया में भी बेस्ट होगा। जैसे मिसाल के तौर पे मैं मर्द हूं और आ, मर्द हूं तो डेफिनेटली जिनसी ख्वाहिशात हैं, लेकिन अगर मैं अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए हराम तरीकों पे चलना शुरू हो जाऊं तो मेरी फैमिली लाइफ में मोहब्बत ख़त्म हो जाएगी। ये आप अपने घर वालों पे लगा के देखिएगा, कहीं ना कहीं कभी ना कभी ऐसा होता है कि आपके घरों में, बहन भाइयों में, रिश्तेदारों में कहीं इस तरह के इख्तलाफात हुए होते हैं कि बंदा ठीक नहीं था या औरत ठीक नहीं थी, उसके कहीं और ताल्लुकात थे, तो उनकी जो अपनी इज़दवाजी ज़िंदगी थी वो भी बर्बाद थी, वो बर्बाद थी, सुकून नहीं था घर के अंदर। तो अगर मैं अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए हराम तरीकों पे चला जाऊंगा तो मेरे जो घर का सुकून है वो भी ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अगर मैं हलाल तरीकों पर रहूंगा तो मेरे घर में सुकून, मोहब्बत सब होगा। अगर मैं हराम खाना शुरू कर दूंगा तो मेरे जिस्म पे बुरे असर पड़ने शुरू हो जाएंगे। जिन जिन खानों से अल्लाह ने मना किया है उनसे जिस्म पे भी बुरे असर पड़ते हैं। ना सिर्फ ये कि अल्लाह का हुक्म तोड़ रहे होते हैं, जिस्म पे बुरा असर पड़ रहा होता है। जो लोग इस्लाम से दूर हैं वो भी शराब को पसंद नहीं करते, यानी डॉक्टर इस चीज़ को अलाउ नहीं करते कि हाँ भी खुल के शराब पियो सेहत बनेगी, वो बीमारियों ही की बात करते हैं। अगर इस्लाम से हट के भी देखें तो कोई भी चोरी डाके को पसंद नहीं करता। जिन चीज़ों से इस्लाम ने रोका है ना, उनको सब बुरा मानते हैं। तो इस्लाम का जो दीन है वो सिस्टम ऑफ लाइफ है। अगर हमारा ये यकीन बन गया कि असल kamiyabi, असल kamiyabi आखिरत की kamiyabi है, अगर हमारा ये यकीन बन गया कि हमें दुनिया में भेजा गया है उधार रिसोर्सेज देके, अगर हमारा ये यकीन बन गया कि हम जिन चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं उनकी कोई असल हकीकत नहीं है, अल्लाह का हुक्म होता है तो उन चीज़ों में असर आता है, अल्लाह का हुक्म उठ जाता है तो उन चीज़ों से असर निकल जाता है। अगर ये यकीन आ गया तो फिर बेटा हम अल्लाह की मान के चलना शुरू हो जाएंगे, और जहां पर भी हमारी दुनियावी जिस्मानी ज़रूरतें पूरी करने में अल्लाह का हुक्म टूटता होगा, हम उन ज़रूरतों को छोड़ देंगे, अल्लाह का हुक्म नहीं तोड़ेंगे। ये हमारी इस ज़िंदगी का मकसद है। जब तक ये यकीन अंदर नहीं आएगा ना कि हमने जो भी रिसोर्सेज हासिल करने हैं, पैसा, उससे रिजल्ट्स नहीं मिलने, रिजल्ट्स अल्लाह के हुक्म से मिलने हैं। जब तक ये यकीन अंदर नहीं आएगा, अगर आपको ये पता हो कि ये जो सारी मशीनरी यहां चल रही है इसको कौन कंट्रोल कर रहा है, तो फिर आप इन मशीनों जैसे आ, कुछ ना गेम्स होती हैं कि उसमें मुख्तलिफ ऑब्स्टिकल्स होती हैं और उनको गुजरना होता है, कोई ऐसे ऐसे चल रहा होता है, उसके ऊपर से कूदना होता है, स्लिपरी सी जगह होती है, ऐसे लटक के जाना होता है, मुख्तलिफ ऑब्स्टिकल्स होती हैं। या अगर किसी ने आर्मी का कभी टेस्ट दिया हो ना तो आईएसएसबी में इस तरह की ऑब्स्टिकल्स होती हैं। अगर जिसने उन सबसे गुजरना है उसकी इस्लाम दुआ अच्छी हो जाए जो इन सबको कंट्रोल कर रहा है, तो उसको अगर उनसे गुजरना नहीं भी आता ना तो भी वो गुजर जाएगा, क्योंकि जो उन चीज़ों को कंट्रोल करने वाला है वो उसको बता देगा, अच्छा अब ये कदम इधर रखो, ये कदम इधर रखो। जैसे कोई बच्चा को पजल खेल रहा है, कोई गेम खेल रहा है और उसका बड़ा उसकी वो गेम खेलने में मदद कर रहा है, तो उससे गेम खेली जाएगी क्योंकि वो बड़ा ही उसकी मदद कर रहा है। तो हमें दुनिया में जो भी मुश्किलें आ रही हैं, जो भी हमने दुनियावी असबाब इख्तियार करने हैं, अगर वो अल्लाह से ताल्लुक़ बना के इख्तियार करने लग जाएं तो उससे रिजल्ट्स भी हासिल होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन अगर अल्लाह से लड़ाई करके हम समझेंगे कि नहीं, हम चीज़ें हासिल करके जीत सकते हैं, तो दुनिया के ताकतवर ताकतवर तरीन इंसानों में फ़िरौन का शुमार है। और फ़िरौन बादशाह होते हुए अपनी पूरी फोर्स के साथ मरा था, अपनी पूरी ताकत के साथ मरा था वो, कोई बीमारी नहीं लगी थी उसको, वो अपनी पूरी ताकत के साथ समंदर दरिया में डूब के मरा था। नमरूद रिटायर होके नहीं मरा था, तख्त पे ही मरा था। कारून गरीब होके भूख से नहीं मरा था। कारून का पता है? कारून भूख से नहीं मरा था, अल्लाह ने उनको उन्हीं में रहते हुए ही खत्म किया था जिन पे उनको गुरूर था। तो अगर हमारे जिंदगी के टारगेट ताकत हासिल करना हो तो फिरौन के पास ताकत थी, कामयाब हो गया? नहीं। अगर हमारी जिंदगी का मकसद पैसा कमाना है तो कारून के पास खजाना था, कामयाब हो गया? नहीं। अगर हमारे जिंदगी का मकसद पावर, स्टेटस, शोहरत हासिल करना हो तो कितने ही खिलाड़ी हैं जिनको शोहरत मिलती है लेकिन आखिर में खुदकुशी करते हैं, ड्रग्स पी पी के ख़त्म हो जाते हैं। कितने ही शोबिस के लोग हैं, बहुत शोहरत मिलती है, ड्रग्स पी पी के ख़त्म हो जाते हैं, खुदकुशियाँ कर लेते हैं। तो इसका मतलब हम चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं बेटा, वो kamiyabi नहीं है। और जब अल्लाह ने बताना है कि kamiyabi क्या है, तो कुरान पाक में आप एक बात करके देखना, जो ऐप्स हैं बहुत सारी, आप सर्च करना वर्ड कामयाब, अब तो सारी सर्चिंग अवेलेबल है ना, आपको पूरा पेजेस पर पलटने की जरूरत नहीं है। आप मोबाइल के ऐप में कामयाब का वर्ड लिख के सर्च करें, आपको जहां भी कुरान पाक में कामयाबी मिलेगी ना, वो उन लोगों की मिलेगी जो जन्नतों में रहेंगे। अल्लाह बार बार उनके लिए जन्नतें हैं, वही कामयाब हैं। जिन्होंने अपनी जानों मालों का सौदा कर लिया अल्लाह से, वही कामयाब हैं। ईमान लाने वाले वही कामयाब हैं। कहीं भी कुरान पाक में यह नहीं है कि जिसने दुनिया में सीए कर लिया वो कामयाब है।
जो दुनिया में हाकिम बन गया वो कामयाब है। तो जब हमें रिसोर्सेज देने वाला अल्लाह, हमें उधार देने वाला अल्लाह, हमसे हिसाब लेने वाला अल्लाह और दुनिया में भेजने वाला अल्लाह, तो मकसद डिफाइन भी अल्लाह ने करना है, तो उस मकसद में kamiyabi किसने डिफाइन करनी है? वो भी अल्लाह ने करनी है। तो मेरे बच्चों, हम किस तरफ जा रहे हैं, हमने किन को फॉलो करना शुरू कर दिया? आप सोचें हमारे आइडियल्स कौन हैं। हमारा आइडियल है कि हम किसी मल्टीनेशनल कंपनी का हिस्सा बन जाएं, ये हमारे गोल्स में शामिल है। हमारा आइडियल है कि फलाना बिजनेसमैन, वो जो वो अली बाबा डॉट कॉम वाला, या वो जो आ, क्या था वो मर गया जो स्टीव जॉब्स। अब आप लोगों को पता है, देखिए स्टीव जॉब्स का पता है, अब मैं कितनों को हम में से सहाबा का पता, हम में से कितने लोगों को सहाबा की सक्सेस स्टोरीज पता है? क्योंकि हमें ना बताई गई ना हमने जानने की कोशिश की। सहाबा बिजनेसमैन थे, बिल्कुल थे। सहाबा फाइटर्स थे, बिल्कुल थे। सहाबा इल्म हासिल करते थे, बिल्कुल करते थे। इज्जत वाले थे, बिल्कुल थे। तो हम उनकी सक्सेस स्टोरीज पढ़ते ही नहीं हैं, क्योंकि हमें सिखाया नहीं गया ना। हमने जिन कौमों को आइडलाइज किया है, हमने किया है नॉन मुस्लिम को आइडलाइज। हमें बिजनेस पढ़ाया जाता है, हमें आइडलाइज किया ही नॉन मुस्लिम्स को जाता है, और नॉन मुस्लिम्स का गोल ही ठीक नहीं है। उनका गोल क्या है? दुनिया में ताकत, पैसा, ये हासिल करना। वो ये तो बेटा गोल ही सही नहीं है। इनमें असर किसने लाना है? अल्लाह ने। अगर वाकई इन्हीं का हसूल kamiyabi होती तो फिरौन होता कामयाब, नहीं है वो कामयाब। कारून होता कामयाब, नहीं है वो कामयाब। तो यही हमारा इम्तिहान है कि हम इन रिसोर्सेज को इस्तेमाल करें, लेकिन किन तरीकों पे जो अल्लाह ने फरमाए हैं और जो फरमाए हैं और जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों पे हमने वो भी सीखना है, वो हमने सीखना है। आप लॉ पढ़ने आ जाते हैं, अकाउंटिंग पढ़ने आप संडे को भी आ जाएंगे, आप टैक्स पढ़ने सुबह सुबह सात बजे पहुंच जाते हैं। दीन सीखने कहाँ गए? दीन सीखने की कोशिश कहाँ की? आप टीचर्स के पीछे पड़े हैं। मैं क्लास पढ़ा के निकलता हूं ना, वो तो चलो वॉशरूम में नहीं आ जाता कोई साथ, वरना जिस तरह से मेरे साथ जा रहे होते हैं वो ये भी कर सकते हैं, सर आप वॉशरूम में बैठे हम खड़े होकर पूछ लेंगे, वो यहां तक भी करने को तैयार हो जाएंगे। अब वो जो साथ साथ चलते चले आ रहे हैं, गाड़ी तक साथ साथ चल रहे हैं, बस मैं गाड़ी में बैठ रहा हूं, दरवाजा नहीं मैं बंद कर पा रहा क्योंकि पूछे चले जा रहे हैं। मैं इस पर एतराज नहीं कर रहा, पूछा करें, लेकिन बस गाड़ी का दरवाजा बंद करने तक पूछे चले जा रहे हैं। क्यों पूछ रहे हैं? क्योंकि आपको फिक्र हो रही है कि सीए हो ना हो, आपको फिक्र लग गई है। आप अच्छे से अच्छा टीचर ढूंढ के सूंघते हुए पहुंच गए कि यहां पर मिल जाएंगे अच्छे टीचर, आप पहुंच गए क्योंकि आपको सीए कैरियर की फिक्र है और आपके वालिदैन ने जगाई है फिक्र आपके अंदर। लेकिन कितने उलमा से पूछा? अभी ज़ोहर की नमाज पे मेरे साथ जो लोग थे, गलती हो गई थी, तीन रखते पड़ गया था मैं, फिर उसके बाद नमाज लौटानी पड़ी। मेरे पास, मैंने कुछ उस्तादों से सीखा है, किसी से अरबी सीखी है, तफसीर सीखी है, तो मैं उनको फ़ोन कर रहा था। जितने लोग दो तीन सफ़ों में बैठे हुए थे, कितनों के पास उलमा के नंबर थे? नहीं थे। कभी सोचा ही नहीं, कभी पूछा ही नहीं। डॉक्टरों के नंबर सेव होंगे, अच्छा खाना कहाँ से मिलता है, कहाँ ऑर्डर करना होता है, वो नंबर भी सेव होगा आपके पास।
अच्छे कपड़ों की दुकान, अच्छे जूतों की दुकान, अच्छा मैकेनिक, ये सब पता होगा आपको, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो हमारे दुनियावी आराम के लिए हैं। लेकिन हमारे अंधे होने का, जानवर होने का ये सबूत है कि हमें फ़र्क ही नहीं पड़ रहा कि हमने मरना भी है और मर के दोबारा जिंदा होना है और हिसाब देना जो उधार हमें दिया गया था, और हम यहाँ पर अल्लाह के हुक्मों को तोड़ते चले जा रहे हैं। तो कंक्लूजन ये है बेटा कि इस बात का बस अंदर झिंझोड़ना था कि हमें दुनिया में मकसद से भेजा गया है, जो हमारे पास रिसोर्सेज हैं वो हमें उधार मिले हैं, और kamiyabi वही डिफाइन करेगा जिसने ये रिसोर्सेज उधार दिए हैं। और वो kamiyabi की सादी सी डेफिनेशन है, जो जन्नतों में चला गया वो कामयाब है, that's it, full stop, और कोई डेफिनेशन है ही नहीं। कामयाब है ही वो जो अल्टीमेटली जन्नत में जाएगा। और ये बात अल्लाह ने हमारे अंदर डाली है क्योंकि हमें एंड अच्छा चाहिए और हमें लॉन्ग टर्म बेनिफिट चाहिए। तो दुनिया शॉर्ट टर्म है, आखिरत लॉन्ग टर्म है। और ये भी अकल की बात है कि दुनिया में आपको एफर्ट्स के बावजूद कंफर्म नहीं है कि रिजल्ट मिलेगा, लेकिन आखिरत हासिल करने की कोशिश करेंगे, कंफर्म रिजल्ट मिलेगा, कंफर्म, गारंटीड। जो हिदायत तलब करेगा अल्लाह देंगे उसको हिदायत। हाँ, ये और बात है, जैसे, अ, मैं फर्ज करें यहाँ, यहाँ लोगों को दावत दे रहा हूँ, अब आपको मेरी बात समझ आए ना आए, आप उसको एक्सेप्ट करें ना करें, मेरा कंट्रोल नहीं है। लेकिन आपकी तरफ आगे अगर सोचूं कि आप अगर हिदायत लेना चाहते हैं, अल्लाह देंगे आपको हिदायत। यानी आखिरत तो ऐसी चीज़ है जो आप एफर्ट्स करेंगे कंफर्म मिलेगी। तो भाई अकल में आता है ना, जिस चीज़ की एफर्ट करके रिजल्ट कंफर्म नहीं है उसकी बजाय उस पर एफर्ट की जाए जिसका रिजल्ट कंफर्म है। काबिल पढ़े लिखे लोग हैं आप, समझदार लोग हैं, बीस इक्कीस साल उम्र हो चुकी है आपकी। तो मेरे बच्चों, इसका, अ, जो आज का होमवर्क दे के भेज रहा हूं आपको, अपना मकसद पहचानें और अपनी ज़िंदगी को आखिरत ओरिएंटेड बनाएं। आप ज़रूर पैसा कमाएं, लेकिन अगर आप आखिरत ओरिएंटेड नहीं होंगे ना, तो फिर आप पैसा कमाने के लिए ये फिक्र नहीं करेंगे कि हलाल है कि हराम है। लेकिन अगर आखिरत ओरिएंटेड होंगे तो फिर आपको मैटर करेगा कि हलाल है कि हराम है, फिर आप फिक्र करेंगे। अगर आपको भूख लगी है, आपने खाना खाना है, अगर आखिरत ओरिएंटेड नहीं होंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि हलाल है कि हराम है। लेकिन अगर आखिरत ओरिएंटेड होंगे तो फिर आपको फर्क पड़ेगा कि हलाल है कि हराम है। यानी दुनिया की ज़रूरतें होंगी पूरी, बिल्कुल होंगी, कोई मसला नहीं है। दीन हरगिज रिक्वायर नहीं करता कि भूखे प्यासे जंगलों में निकल जाओ, नहीं, ये पसंदीदा है ही नहीं। आप दुनिया ज़रूर हासिल करें, लेकिन आखिरत ओरिएंटेड होके और अल्लाह की नाफरमानी से बचते हुए। ये मेरे बच्चों तभी कर सकेंगे जब हर वक्त आपके दिल में एक फ़िक्र रहेगी कि अल्लाह को जवाब देना है। जब आपको ये फ़िक्र हो जाएगी ना कि मेरा रिसोर्सेज, मेरा जिस्म मेरा नहीं है, तो फिर मेरी मर्जी नहीं चल सकती, अल्लाह की मर्जी चलेगी, फिर आप मेहनत भी वैसी करने वाले बन जाएंगे। तो आपका होमवर्क ये है कि अपने अंदर इस फ़िक्र को जगाए रखें, और दूसरों तक भी बात पहुंचाएं। अपने घर में, अपने दोस्तों में। जब आप दूसरों की हिदायत की कोशिश में लग जाएंगे ना, ये भी एक बड़ी कॉमन सेंस की बात है। जब किसी कंपनी का कोई सेल्समैन उस कंपनी की चीज़ें बेचता है तो वो कंपनी उसको अपनी चीज़ें मुफ्त ही नहीं दे देती होगी। आप दस स्टूडेंट ले आए, बीस स्टूडेंट ले आए, कॉलेज वाले मुफ्त स्टूडेंट एडमिशन नहीं दे देंगे आपको। जो बिजनेस, फजूल बात ना करें, जो बिजनेसेस अपने सेल्समैन को चीज़ें बेचने के लिए भेज रहे हैं और वो उनकी चीज़ें बेचने के लिए मेहनत कर रहे हैं, तो उन एम्प्लॉइज को ही मुफ्त में नहीं चीज़ें मिल जाएंगी। मिलती हैं, मिलती हैं, बिल्कुल मिलती हैं। अगर कोई साबुन बेच रहा है ना किसी कंपनी का, साबुन बेचने के लिए मेहनत कर रहा है, तो उसको घर में साबुन मिलेंगे मुफ्त। अगर कोई किसी का खाना बेचने की कोशिश कर रहा है तो उसको खाना मिलेगा। तो अगर आप लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाने की कोशिश में लग जाएंगे तो आपको तो मिले ही मिले अल्लाह। अगर आप लोगों को अल्लाह के करीब करने की कोशिश में लग जाएंगे तो सबसे पहले तो आप करीब होंगे अल्लाह के। अगर आप लोगों को जन्नत में प्लॉट बेचने लग जाएंगे तो सबसे पहले तो आपको प्लॉट मिलेगा। तो इसलिए ये इरादा करके उठना यहां से कि जितनी भी ज़िंदगी बची है ज़रूर दुनिया कमाएं, लेकिन ये सीखें कि अल्लाह क्या चाहता है हमसे, और इस फिक्र में लगें कि हमारा हर अमल अल्लाह को राज़ी करने वाला हो और हमारी हर प्लानिंग आखिरत की हो। दुनिया ज़रूर कमाएं लेकिन हर प्लानिंग आखिरत की हो, और जिन जिन पे भी हमारा असर चलता है उनको अल्लाह के करीब करना है, दावत देनी है। अल्लाह ताला ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी कह के मोहर लगा दी, तो उनके बाद ये काम कैसे चलेगा? वो हमने चलाना है, वो हमारे ज़िम्मे है। और ऐसा नहीं कि चॉइस है, हमारे ज़िम्मे है, हमारी प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है, हमारी प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है as a result of past event, हमारे ज़िम्मे है ये बात। क्योंकि अल्लाह ने अगर हमें देखें, ये भी एक बड़ा सोशल सा असूल है, बुनियादी सा, जिसके पास जो होता है उसको अल्लाह ने ज़्यादा क्यों दिया होता है? दौलत है, किसी के पास बहुत ज़्यादा है, अल्लाह ने उसको ज़्यादा दौलत क्यों दी और उससे क्या रिक्वायर किया जा रहा है कि अब ये उनमें बांटने की कोशिश करे जिनके पास नहीं है। तो अगर हम पैदाइशी ईमान वाले हो गए तो हमारी क्या जिम्मेदारी है? जिनके पास नहीं है उनको बांटने की कोशिश करें, ये ज़िम्मे है हमारे, ये अल्लाह ने हमारे ज़िम्मे लगाया है। तो ये दो वादों के साथ बेटा अल्लाह हाफ़िज़ कर रहे हैं हम कि आप एक तो अल्लाह की फ़िक्र में दीन सीखेंगे, आखिरत ओरिएंटेड होंगे, और दूसरों को दावत देनी है। किसी को नमाज पे लगा दें और आपको पता भी नहीं है कि आप जब मरेंगे ना तो पता चलेगा कि किसी साथी को नमाज के लिए लेके गए थे, उसके बाद अगर वो वहीं सुधर गया उसकी अगली नस्लों तक के सवाब आपको पहुंच रहे होंगे। अल्लाह के पास कोई कमी नहीं है सवाब की। चलें, मेरी बात यहीं एंड है। अगर आपने कुछ सवाल पूछना है तो पूछ लें, नहीं तो फिर अल्लाह हाफिज़, कल मिलते हैं। सवाल है किसी का? हाँ जी।
सर ये कुरान पाक में एक आयत है कि अल्लाह ताला ने अमानत जो है वो पहाड़ों और आसमानों इस तरह सॉरी तो सारे तो लेकिन उन्होंने कहा इंसान बड़ा बेवकूफ़ था सर, इसकी थोड़ी सी करते कि इंसान बेवकूफ़ क्यों था वो मतलब इमानत क्या मतलब ये जो हमारी लाइफ है क्या ये हमने एग्री किया था जैसे आपने
उन्होंने कहा नहीं, हम हम नहीं कर सकते। हाँ जी, अल्लाह ने हमें ये टेस्ट ऑफर किया और हमने टेस्ट एक्सेप्ट किया है। ये टेस्ट इंसान ने एक्सेप्ट किया है।
लालच में इस लालच में किया कि जन्नत मिल जाएगी।
जी बिल्कुल, ये अल्लाह ने हमें टेस्ट ऑफर किया था, ज़बरदस्ती नहीं है। अल्लाह ने हमें टेस्ट ऑफर किया था और हमने उसको एक्सेप्ट किया है। बाकी सारी मखलूक ने इनकार कर दीजिए, हमारी बस की बात नहीं है। इसलिए इंसान के लिए जन्नत वाली ऑफर है, वरना दुनिया की चीज़ों ने जन्नत में नहीं जाना। ये जो बाकी दुनिया में आपको सब नज़र आ रहा है ना, ये ऐसे ही है जैसे लोग अपना ड्राइंग रूम सजाते हैं। तो अल्लाह ने दुनिया हमारे लिए सजाई हुई है। जिस तरह आप आई कैप के एग्ज़ाम हॉल में जाते हैं और आई कैप ने वो एग्ज़ाम हॉल अच्छा सजाया हुआ, किसके लिए सजाया हुआ है? स्टूडेंट्स के लिए सजाया हुआ है, ताकि वो वहाँ पर अच्छे कंफर्टेबल हो के टेस्ट दे सकें। तो ये दुनिया अल्लाह ने हमारे लिए सजाई हुई है और इम्तिहान के तौर पर सजाई हुई है, ताकि कोई दुनिया की जीनत में लग जाए और ये भूल जाए कि उसको क्यों भेजा था। इसलिए इम्तिहान है सारा। ये ये कुरान पाक में है, इसका मफहूम है कि दुनिया की जीनत की चीज़ है ना, जीनत होती है जो अट्रैक्शन होती है, ये हमने इसलिए बनाई है ताकि आजमाएं कि कौन हमारे हुक्मों पर चलता है कौन नहीं चलता। जी सूरह कहफ में जी
सर जानवरों का क्या होगा? वो भी जाएंगे जन्नत में?
देखें, कुछ जानवर हैं जो जन्नत में जाएंगे इंसान बन के, और ये भी डायरेक्टली कुरान पाक में नहीं है, लेकिन ये कि हदीस से और उसमें मुख्तलिफ रवायात से होता है। लेकिन कुछ जानवर हैं जो इंसान बन के जन्नत में जाएंगे,
बाकी किधर जाएंगे?
बाकी कहाँ जाएंगे? आपका एग्ज़ाम हॉल है, आपके लिए वो एग्ज़ाम हॉल आप ही के लिए बनाया गया था। तो जो वहाँ की जो सीटें थीं, जो वहाँ उस वक्त कागज़ चार्ट चिपकाया गया था कि इस टाइम स्टार्ट हो रहा है, वो एग्ज़ाम के बाद तो कहाँ जाएगा? वेस्ट हो जाएगा। तो वो शिकायत करेगा मुझे वेस्ट क्यों किया है? नहीं, उसका पर्पज़ ही सिर्फ आपको सपोर्ट करना था। तो अल्लाह खालिक है, अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह हज़ारों चीज़ें बनाए, हज़ारों ख़त्म कर दे, ना वो चीज़ें शिकायत करेंगी। आप वसल्लम जब कुर्बानी किया करते थे ना, तो ऊँट दौड़ दौड़ के आगे आते थे कि हमें कुर्बान करें। अब वो शोर मचाए जी मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो रही है, नहीं, उनका मकसद ही यही था, उनको इसीलिए अल्लाह ने बनाया था कुर्बान करने के लिए। तो दुनिया की सारी चीज़ें अल्लाह ने हमारे लिए बनाई हैं, और जब दुनिया ख़त्म हो जाएगी तो चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। कोई ये कोई शिकायत भी नहीं करेंगी, पहाड़ नहीं कहेंगे जी हमें क्यों आपने हमें क्यों निकाला। तो आ, ये बने ही दुनिया के लिए थे और दुनिया ख़त्म होगी तो ख़त्म हो जाएंगे। टेस्ट है ही हमारा और जिन्नों का। जी
टेस्ट को करने के लिए मेहनत की ज़रूरत होती है और।
डायरेक्शन मेहनत की वो भी बहुत ज़रूरी है। तो सर मेहनत तो करें लेकिन स्मार्ट वर्क की भी वो होती है। तो ऐसे वो है कि हम स्मार्ट वर्क करके जो ऑब्जेक्टिव है वो अचीव कर सकें दीन के ऐसा भी है?
जी जी। देखें, इसमें अगर आप मुझसे पूछेंगे ना तो आ, मेरे पास तो कोई ऐसा फार्मूला नहीं है, ना ही मैं बताऊंगा। मैं आपको सिर्फ ये कहूँगा कि आप अल्लाह से पूछें और अपने आप को अल्लाह के हवाले करें। और अल्लाह के हवाले करने का तरीका ये नहीं होगा कि आप घर बैठे हुए अल्लाह मुझे बता दे तूने क्या करना है, नहीं, आपकी एफर्ट्स बताएंगे कि आपकी नीयत क्या है। एक सहाबी थे हज़रत सलमान फ़ारसी, और वो मुसलमान शुरू में ही नहीं थे, वो हर मज़हब से होके आए हैं, और हर मज़हब से इसलिए होके आए हैं क्योंकि उनको हक की तलाश थी। फ़ारसी थे, आग के परस्तिश करने वाले, फिर वो वहाँ से वहाँ गए, वहाँ टॉप पे गए, उनको सुकून नहीं मिला, फिर वहाँ से वहाँ गए, वहाँ से, यानी हर मज़हब में जाके वो टॉप तक पहुँचते थे। और जो उस टॉप का आलिम होता था वो कहता जी मेरे पास नहीं है तुम्हारे सवालों का जवाब। फिर आखिरकार उनको बताया गया कि एक नबी आ रहे हैं तो उनके पास जाओ, तुम्हारे पास, और वो बड़ी मुश्किलों से उन तक पहुँचे थे। और फिर उनका मुकाम है, उनको जो खंदक है, ग़ज़वा खंदक, उनसे पहचान है उनकी। हाँ जी, एक मिनट बात, सॉरी, आप अल्लाह से इरादा करें कि अल्लाह मुझे हिदायत दे और उसके लिए एफर्ट्स शुरू करें। हम हर नमाज की हर रकत में एहदिना सिरातल मुस्तकीम कह रहे होते हैं, हम अल्लाह से मांग रहे होते हैं अल्लाह में सीधी राह दिखा दे। ये मांगते रहें और एफर्ट करते रहें। सबसे पहले तो दीन सीखें ना। अच्छा, उसका अच्छा तरीका ये होता है कि पहले आप सीरत पढ़ें, यानी आप सल्लल्लाहु की ज़िंदगी को पढ़ें। सीरत पढ़ने के अलावा साथ साथ कुरान पाक पढ़ें, तो वैसे तो बेस्ट है अरबी सीखें, और बहुत मज़े की ज़बान है अरबी। मैंने सीखनी शुरू की थी लेकिन वो सिलसिला नहीं चल सका। बहुत मज़ेदार ज़बान है, इतनी स्ट्रक्चर्ड ज़बान है ना, बड़ी कमाल ज़बान है। और अरबी सीखें, और अरबी सीख के जो कुरान पाक पढ़ने का मज़ा आएगा ना, वो बहुत डिफरेंट है। हमारी उर्दू उसको पूरी हंड्रेड परसेंट कवर ही नहीं कर पाती। यानी अरबी के अगर मिसाल के तौर पे दस वर्ड्स हैं, उन दस वर्ड्स के अलग अलग मतलब हैं, लेकिन हमारी ज़बान की कमी है कि हम उसके मुकाबले में सिर्फ एक वर्ड उर्दू का ला सकते हैं। तो इसलिए पहले तो अरबी सीखें, नहीं सीख सकते तर्जुमे अवेलेबल हैं। आप किसी ख़ास मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके उलमा से मिलना शुरू कर दें। लेकिन आपकी नीयत अगर होगी ना, तो अल्लाह ताला आपके दिल में आपकी डायरेक्शन साथ साथ शुरू कर देंगे। जैसे मुझे अगर अपने बेटे की ट्रेनिंग करनी है ना, मैं कहूँगा तुम बाहर निकलो। अब उसको जब मैं घर से बाहर निकाल रहा हूँ कि तुम निकलो, तुम्हें बाज़ार का पता चले, मैं उसके पीछे पीछे चल रहा हूँ और मैं उसको कहूँगा कि मैं तुम्हारे पीछे हूँ, तुम चलो, तुम खुद काम करो, तुम देखो किस दुकान पे जाके क्या बात करनी है, लेकिन मैं तुम्हारे पीछे हूँ, घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना, मैं तुम्हारे साथ हूँ। अब वो बच्चे को जब ये पता चलेगा ना कि मैं उसके साथ हूँ, कर वो खुद रहा होगा, लेकिन जहां पर भी कुछ गलती करेगा मैं उसको बता दूंगा, कहूँगा नहीं बेटा ऐसे नहीं इधर। तो अल्लाह से ताल्लुक़ बनाएं, पढ़ें रोज़ रात को दो नफल पढ़ें, अल्लाह से मांगें, अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में ऐसे गाइडेंस लाना शुरू कर दे। ये नहीं कि आपके वही आना शुरू हो जाएगी, वही नहीं आएगी, अब वही का सिलसिला बंद हो गया हुआ है, लेकिन अल्लाह ताला आपको उन लोगों से जोड़ना शुरू कर देंगे जो आपकी हिदायत का अल्टीमेट ज़रिया बन जाएंगे। तो सबसे पहले अल्लाह से दुआ करें, पिछली ज़िंदगी में तौबा करें, एफर्ट्स शुरू करें, सीए ना छोड़ दे, ये नहीं कह रहा मैं आपको।
सीए ना छोड़ें। आपने अपने घर वालों को कमा के देना है, मेहनत से रोज़ी कमाने वाला अल्लाह का दोस्त है। ये ऐन इबादत है, रिज़्क़ हलाल ऐन इबादत है। तो आप ज़रूर कमाएं, क्योंकि आपके ज़िम्मे, मर्द के ज़िम्मे है उसने कमाना है। आप ज़रूर कमाइए ताकि अपनी जिम्मेदारियां अच्छे तरीके से निभा सकें। सोशल लाइफ आपके दोस्त हैं, हलाल ताल्लुकात, हलाल दोस्तियों की बात कर रहा हूँ, आपकी रिश्तेदारियां हैं, अल्लाह ने जिम्मेदारियां दी हैं। मुसलमान एक सोसाइटी का हिस्सा है, दीन इस्लाम एक मुआशरे का निज़ाम है। दीन इस्लाम सिर्फ नमाज पढ़ना नहीं है। हमारे यहाँ दीन इस्लाम रह गया हुआ है कि नमाज के मसाइल, रोज़े के मसाइल, बस। ये भी बहुत बड़ा हिस्सा है, लेकिन असल में है मुआशरा कैसे गुजारना है कानून इस्लाम के मुताबिक। ऐसे ही नहीं ये दूसरी कौमें तरक्की कर गई हैं, क्योंकि हमारे मुल्क से इस्लामी निज़ाम ख़त्म हो गया है। अल्लाह का निज़ाम दुनिया में आ गया ना, तो अल्लाह का निज़ाम गालिब रह के रहेगा। बस निज़ाम नहीं आने दिया जा रहा। हो सकता है आप में से कोई उठे कल को, अल्लाह ताला आपको इस्तेमाल कर ले। निज़ाम अल्लाह का कायम करके छोड़ना है, और ये अल्लाह का वादा है, अल्लाह का दीन गालिब आके रहेगा। और अभी तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में नहीं आया है गालिब, अभी तक नहीं हुआ, अभी तक नहीं हुआ। आप वसल्लम के दौर में या खुलाफत राशिदा के दौर की बात कर लें तो अरब ही है ना, यूरोप साइड पे तो नहीं आए, चीन में तो आए ही नहीं है, चीन में तो तब भी लोग होते थे। तो दीन ने गालिब आना है, ये हो के रहेगा। तो अल्लाह से दुआ करते रहें, अल्लाह हमें इस्तेमाल कर ले, अल्लाह हमें हिदायत दे। उसके अलावा कोशिशें शुरू करें, आप उलमा से मिलना शुरू करें, उनसे गाइडेंस लें, जी मैंने दीन सीखना है, क्या करूं, बेसिक मसाइल दीन के सीखें, जो बेसिक मसाइल सीखें उनको अपनी ज़िंदगी पे इम्प्लीमेंट करें, आप देखेंगे फ़र्क आना शुरू हो जाएगा। अगर आप मुझसे पूछे ना पेपर पास करना है, तो मैं आपको कहूँगा क्लासेस रेगुलरली लेना शुरू कर दो, बाकी आहिस्ता आहिस्ता खुद होना शुरू हो जाएगा। जी
सर अगर एक बंदा अपने टारगेट के लिए मेहनत
छः बज के पाँच मिनट हो गए। हाँ जी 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 बोले बोले बोले।
सर एक बंदा अगर अपने टारगेट के लिए मेहनत भी बड़ी करता
अच्छा, जिसने जाना उठ के चला जाए, ऐसी शर्माते ना रह जाना, मसला हो सकता है, जाना मुश्किल हो सकता है। जी
है सर मेहनत बड़ी करता है टारगेट के लिए, टारगेट ओरिएंटेड होता है और मतलब हर सही तरीके से पे चलता है जिस तरह आप बता रहे थे, लेकिन फिर भी एंड रिजल्ट उसको अच्छा नहीं मिलता। तो सर वो फिर ये होता है कि ज़हन में सर ये होता है कि मेरी शायद किस्मत खराब थी या फिर दूसरी तरफ ज़हन जा
एक हदीस का मफहूम है कि जो मुसलमान होता है ना, ये जो दुनिया है ना, ये उसके लिए कैद खाना है। जो काफिर है ना, उसके लिए ये अय्याशी वाली जगह है, मोमिन के लिए कैद खाना है। आप यहाँ रहने की कोशिश करें, रिसोर्सेज हासिल करने की कोशिश करें, ना मिले कोई बात नहीं, मैं राज़ी हूँ अल्लाह से, मतलब मैं वैसे बात कर रहा हूँ, मेहनत करें, अल्लाह मैं आपसे राज़ी हूँ, मिल गया ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। एक हदीस का मफहूम मोमिन का भी अजीब मामला है, उसको मुश्किल पहुँचती है तो सब्र करता है, खुशी पहुँचती है तो शुक्र करता है, और दोनों में ही खैर है। यही हमारी दुनिया की ज़िंदगी है। अगर मेरे स्टूडेंट्स की पोजीशन आ रही है, मेरा क्या कमाल है इसमें, अल्लाह की रहमत है। अगर मैं बात कर रहा हूँ और आप लोग मेरी बात सुन रहे हैं, मेरा इसमें क्या कमाल है। अगर आप लोग मुझसे मोहब्बत कर रहे हैं, मेरी इज्जत कर रहे हैं, मेरी क्या औकात है। ये अल्लाह ने मेरी इज्जत बना दी, मेरी क्या औकात है। अल्लाह जिसको चाहे इज्जत दे, जिसको चाहे जलील करे।
एरिया में लोग
तो आपको फर्क नहीं पड़ेगा ना, जब आपको पता है कि मुझे अल्लाह को राजी करना है, फिर आपको फर्क नहीं पड़ेगा लोगों के बेइज्जत करने का। मुझसे कुछ बच्चे पूछते हैं कि हम दोस्त बैठे होते हैं, गंदे मजाक हो रहे होते हैं, लेकिन नमाज अजान का टाइम होता है, हम वहां से नहीं उठ सकते, लोग क्या कहेंगे? इसका मतलब आपने लोगों को प्रेफर कर दिया अल्लाह पे। अगर आप लोगों को नाराज करना अफोर्ड नहीं कर सकते और आप अल्लाह को नाराज कर रहे हैं, इसका मतलब आपने लोगों को रब मान लिया है। अगर आप अपने बॉस की गैर इस्लामी बात नहीं मना कर सकते क्योंकि वो बॉस है, तो इसका मतलब आपने रब बॉस को मान लिया, फिर अल्लाह को नहीं माना। तो जो मोमिन का जब अल्लाह पे यकीन होगा ना, तो उनको इन फेलियर से फर्क ही नहीं पड़ेगा। वो कोशिश करेगा, लेकिन उसको पता है कि मेरा काम कोशिश करना है, रिजल्ट अल्लाह के हाथ में, फिर वो मायूस भी नहीं होगा। मोमिन मायूस नहीं होता, मोमिन मायूस नहीं होता, क्योंकि मायूसी जो होती है ना, वो कुफर की तरफ ले जाती है। जी,
सर आपने अपनी बात में कहा कि इंसान को इबादत के लिए पैदा किया तो उसके लिए तो और भी फरिश्ते भी थे दूसरे तो हम उनको क्यों चूज़ किया गया?
क्योंकि जो आ, सारे रिसोर्स, जब आप फजर के लिए उठें सर्दियों में अपना बिस्तर छोड़ के, और आप फजर के टाइम पे उठें, ठंडे पानी से वज़ू करें, मस्जिद में जाएं, अल्लाह फरिश्तों के सामने फ़ख्र करेगा कि इसको किसने मजबूर किया है, मेरे लिए कर रहा है ना, अल्लाह फ़ख्र करेगा। फरिश्तों ने तो करना ही करना था, फरिश्तों का क्या कमाल हुआ? यानी रोबोट जिस काम के लिए बना है, अगर वो काम कर रहा है तो उसका क्या कमाल है? कोई कमाल नहीं है। फरिश्तों की प्रोग्रामिंग ही ऐसी है, उनमें वो ख्वाहिशात हैं ही नहीं जो इंसानों के अंदर हैं। तो अच्छा, जो दोज़ख में भी फरिश्ते होंगे कि नहीं होंगे? दोज़ख वाले फरिश्ते नहीं होंगे? हैं?
एजेंट मतलब उधर जो सजा।
नहीं नहीं <laughs> जो वहां फैटी लगा रहे होंगे वो कौन होंगे? फरिश्ते ही होंगे ना, तो वो सजा के तौर पे वहां होंगे। उन बेचारों का क्या कसूर है दोज़ख का? वो ड्यूटी पे हैं, उनको नहीं आग तकलीफ दे रही, वो ड्यूटी पे हैं। तो इंसान की ऊंची, जो ऊंचा रिवॉर्ड है वो है ही इसलिए कि ये इन ख्वाहिशात के बावजूद अल्लाह की बात मान रहा था। फरिश्तों ने तो माननी ही थी। जब अल्लाह ताला को फरिश्तों ने अर्ज़ की कि अल्लाह ताला ये तो फसाद बर्पा करेंगे, फिर उनको क्यों बताया, उनको क्यों पैदा कर रहे हो? तो अल्लाह ने फरमाया जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। तो फरिश्तों का मुकाम है क्योंकि वो बनाई उसके लिए है। इंसान का मुकाम है कि वो टेस्ट में से गुजर के हासिल करेगा, फिर अल्लाह खुश होंगे ना। यानी अगर कोई है ही मेरा मुलाजिम और वो मुझे पानी ला के दे रहा है, वो तो मेरा मुलाजिम है भाई। अगर कोई राह चलते रुक के मुझे पानी पिला रहा है तो मैं खुश होऊंगा ना। तो अल्लाह इंसानों से खुश ही तब हो रहा है कि उनके सारे ख्वाहिशात लगी हुई छोड़ के वो अल्लाह के पास आ रहे हैं, तो ही फिर इंसान का मुकाम है, तो ही फिर उसको रिवॉर्ड भी बड़ा मिल रहा है।
सर अगर कोई काफिर है तो दुनिया में भी यानी कि गरीब है भिखारी है तो वो क़यामत के दिन ये नहीं कहेगा कि ना तो मुझे दुनिया मिली ना आखिरत मिली।
नहीं कहेगा, क्योंकि जितने भी नॉन मुस्लिम्स हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह नहीं हैं, लेकिन जो है ना उनके दिल में खटका होता रहता है, उनके सामने खटका मौजूद है। वो गौर करेंगे तो अल्लाह को पहचानेंगे। अगर कोई आपका जानने वाला हो ना जो मुस्लिम हुआ हो, उससे पूछ के देखना, उनके दिल में खला होती है। उनके जो इंसान है ना, इंसान बाय नेचर ढूंढता है कोई ऐसी डिवाइन ताकत जिसकी वो इबादत कर सके। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, उनका वाक़या है कि सूरज तू मेरा खुदा है, नहीं तू मेरा खुदा नहीं, आग नहीं, पत्थर नहीं, तो वो ढूंढता है, उसके अंदर तलब होती है। तो नॉन मुस्लिम के अंदर तलब होगी, वो नहीं कर रहा तो उसका कसूर है। तो इसलिए दोज़ख में वो इसलिए जाएगा क्योंकि उसने कुफर किया है। जी
सर तौबा के बारे में थोड़ा सा बताओ कि हम लोग अब जिस तरह से जुबान असल है नमाज की भी बाकायदगी नहीं पूरी तरह कर सकते और मतलब घूमना फिरना इस तरह की बातें हो जाती है।
क्या
तो हमें क्या करना चाहिए कि हम लोग मतलब नमाज की भी पाबंदी कर सकें और जो कुछ पहले की।
क्लास की पाबंदी लोग करते हैं, का, करते हैं काफ़ी सारे लोग, क्यों करते हैं? अच्छा आ, वो जो लोग क्लास में बाकायदगी से आते हैं ना, वो नमाजें नहीं पढ़ते होंगे बाकायदगी से। नहीं, मैं ये नहीं कह रहा जो क्लास में पढ़ते हैं वो नमाजें नहीं पढ़ते, लेकिन जो नमाजें नहीं भी पढ़ते ना, वो भी क्लास में बाकायदगी से आते हैं। वो क्यों आ जाते हैं? उनको ठंड नहीं लग रही होती है क्या? उनके और कहीं जाने के दिल नहीं कर रहे होते क्या? प्रायोरिटीज़ है ना। तो जब हमारी प्रायोरिटी आखिरत हो जाएगी ना, जब हमारी प्रायोरिटी ये हो जाएगी कि अल्लाह को राज़ी करना है, जब हम इस चीज़ पे ईमान ले आएंगे, तो फिर अल्लाह के हुक्म पर चलने में हमारे लिए आसानी हो जाएगी। जब हम इस चीज़ को प्रायोरिटाइज ही नहीं करेंगे, जब हमारे दिल में यकीन ही नहीं होगा कि अल्लाह ही का दिया हुआ है जो अल्लाह ने वापस लेना है और हमसे हिसाब लेना है, अगर हमारी अकल इस चीज़ को मानेगी नहीं कि शॉर्ट टर्म पे लॉन्ग टर्म को प्रेफर करना है, अभी वाले पे बाद वाले को प्रेफर करना है, तो फिर हमसे इन हुक्मों पे चला नहीं जाएगा। लेकिन एक बार यकीन कर लिया तो हुक्मों पे चलना आसान हो जाएगा। अच्छा, उसके बावजूद हम गुनाह करेंगे, उसके बावजूद हम गुनाह करेंगे। एक हदीस का मफहूम है कि अगर ये इंसान गुनाह करना छोड़ देना तो अल्लाह फिर कोई और मखलूक ले आएगा जो गुनाह करेंगे और तौबा करेंगे। अल्लाह को पसंद है। तमाम बनी आदम ख़त्ताऊन है और उनमें से बेहतर वो हैं जो तवाबून है, जो तौबा करते हैं। तो अल्लाह ताला को तौबा करना बहुत पसंद है। एक हदीस का मफहूम है, एक शख्स था, वो अपना सारा सामान लेके ना ऊँट पे लाद के सफ़र में निकला। अब वो सहरा था, जंगल था, जो भी था, सफ़र पे निकला, चलो सहरा कर लेते हैं, मुझे भूल रहा है। उसकी आंख लग गई। जब उसकी आंख खुली तो उसका ऊँट सामान समेत गायब है। अब एक सहरा में बंदा हो और उसके पास कोई रिसोर्सेज ना हो, कंफर्म मौत होती है, क्योंकि कोई डायरेक्शन नहीं है, कोई खाना पीना कुछ नहीं है। वो जब ढूंढ ढूंढ के थक गया, मायूस हो गया, और मायूस होने के बाद उसको लगा कि अब तो मौत है ही है, वो फिर पड़ गया कि अब तो मरना ही है। फिर उसकी आंख लग गई। जब दोबारा आंख खुली तो फिर ऊंट सामान समेत उसके साथ सामने मौजूद था। वो बहुत खुश हुआ, इतना खुश हुआ, इतना खुश हुआ कि उसने कहा, ए अल्लाह, मैं तेरा रब, तू मेरा बंदा।
यानी बौंतर गया ना, इतना खुश हुआ। तो आप ने फरमाया साहबा से कि ये जितना खुश हुआ है ना, अल्लाह इससे ज़्यादा खुश होते हैं जब अल्लाह का कोई बंदा अल्लाह के पास वापस आता है, यानी तौबा करके वापस आता है। और अल्लाह ताला को कोई फ़र्क नहीं पड़ता हमारे जितने मर्ज़ी गुनाह हो जाएं, एक निदामत का आंसू वाकई उन सबको धो देता है। और तौबा ज़िंदगी में एक दफ़ा है नहीं, पचासों दफ़ा है। जब गुनाह हो जाए फिर तौबा कर ले, लेकिन तौबा करने की भी शराइत है। यानी अगर मैं करूं, मैं मोबाइल पे ना कोई गंदी चीज़ देख रहा हूं, अल्लाह जी तौबा, ये तौबा नहीं है, ये नहीं है तौबा। तौबा तौबा में शर्मिंदगी भी है, नदामत है, अल्लाह से सॉरी, अल्लाह मुझसे गलती होगी माफ़ कर दे, और उससे अगला स्टेप आइंदा वो नहीं करना, और ना करने की इरादा भी करना है और स्टेप्स भी लेने हैं। यानी अगर आपको जो आप जो आप जिन गुनाहों में आप घिरे हुए हैं, तो अगर आप गौर करेंगे ना तो कोई ना कोई स्टिमुलेटर होंगे जो आपको उन गुनाहों पे उभारते होंगे। यानी अब जो लोग हॉस्टलाइट हैं, अगर वो अंधेरे कमरे में, बंद कमरे में गुनाहों में घिरे हुए हैं, तो आप गौर करें कि आप वो गुनाह तभी करते होंगे जब आप अकेले होते होंगे। अगर आपको कोई ख़ास जगहों पर जाके गुनाह ज़्यादा करते हैं तो फिर वो जगह है जो आपको स्टिमुलेट कर रही होती है। तो हर गुनाह की तरफ कुछ ना कुछ फैक्टर्स होते हैं जो उभार रहे होते हैं। तो तौबा करने के बाद उन फैक्टर्स को छोड़ना होता है, यानी आप उन फैक्टर्स को छोड़ें। अगर आपकी कोई कंपनी ऐसी है जो बहुत ही बुरे गंदे लोग हैं, छोड़ दें उस कंपनी को। अगर आप ये सोचते हैं कि ये लोग क्या कहेंगे, तो भाई वो लोग क्या कहेंगे ये इंपॉर्टेंट है कि अल्लाह क्या कहेगा ये इंपॉर्टेंट है। तो उसको छोड़ें, उस कंपनी को छोड़ें, उस डाटा को डिलीट करें जो आपके पास है। अगर ज़रूरत नहीं है तो मोबाइल छोड़ दें, ज़रूरत नहीं है तो लैपटॉप छोड़ दें। अगर लैपटॉप यूज़ करना है तो कोशिश करें पब्लिक प्लेस में बैठ के करें। ये वो स्टेप्स हैं जो आप ले सकते हैं गुनाहों से बचने के लिए। लेकिन तौबा में शर्मिंदगी भी ज़रूरी है और आइंदा ना करने का वादा और स्टेप्स भी ज़रूरी हैं। अल्लाह सब माफ़ कर देंगे, बल्कि अल्लाह की रहमत जब ज़्यादा जोश में आएगी ना, उन्हीं गंदी हरकतों को अल्लाह नेकियों में बदल देंगे। जी
सर फॉर एग्जांपल मेरे से गुनाह हुआ और मैंने अल्लाह से माफ़ी मांग ली और मैं सीधे रास्ते पे आ गया। अब मैं किसी और गुनाह कर रहा है मेरा कोई दोस्त, मैं उसको समझाने लगा हूँ। सर अब वो मुझे टॉन्ट करेगा कि भाई तू चुप कर, तू इतना बड़ा मौलवी, तूने भी पहले ये किया था। सर इसका क्या?
कहने दें, आपका काम रोकना है आप रोकें, उसको समझाएं, प्यार से समझाएं। कहना है तो कहते रहे वो। अगर आप वाकई उस गुनाह से रुक गए हैं और आपने वाकई अल्लाह से माफ़ी मांगी थी, तो इस चीज़ का गुमान रखें कि अल्लाह ने माफ़ कर दिया है। यानी अगर हम सोचते हैं ना पता नहीं अल्लाह ने माफ़ किया होगा, नहीं, ये बुरी बात है। अगर आपने वाकई शर्मिंदगी में माफ़ी मांगी है और आइंदा ना करने का वादा किया है, हो गया माफ़। अल्लाह ने कोई ग्रेस पीरियड नहीं देना, या अल्लाह ने अल्लाह ने नाराज़गी नहीं करनी, नहीं ऐसे तो मैं नहीं मानूंगा, नहीं ऐसे, बल्कि ये बजाने से पहले ही माफ़ हो जाएगा।
तो वो जो कह रहे हैं कहते रहे, लेकिन आपका काम है उसको रोकना, प्यार से, मोहब्बत से, हिकमत के साथ। हिकमत के साथ। अगर आप किसी को बुराई से रोकना चाहते हैं ना, तो ये तरीका नहीं हो जो है तू दोज़ख में सड़ेगा, ये तरीका नहीं है, ये बिल्कुल कोई तरीका नहीं है। अगर आपने किसी को किसी बुराई से रोकना है तो उसका तरीका यह है कि उसको अपने साथ अच्छाइयों में मिलाना शुरू करें, उसको आहिस्ता आहिस्ता अपने साथ अच्छाइयों में मिलाएं, उसको अच्छाइयाँ दिखाएं, तो उसको बुराइयां नज़र आनी शुरू हो जाएंगी। अगर आप उसको बुराइयों पे टोकेंगे ना, वो ऑफेंसिव हो जाएगा, वो डिफेंसिव हो जाएगा, वो आपकी बात पे यकीन नहीं करेगा, जा जा, जा तू अपना काम कर जाके, फिर वो ना डिफेंसिव हो जाएगा। तो किसी को अगर आपने इस्लाह करनी है तो डायरेक्ट अटैक मुनासिब नहीं होता, बड़ी हिकमत के साथ चलना पड़ता है। जी।
सर, बुराई और गुनाह करने की वजह से सज़ा मिलती है, तो हमारी जो सी बुक्स हैं उनमें ऑलरेडी लिखा हुआ कि ये शख्स ये चीज़ करेगा, यानी ये बुराई करेगा।
यार ये तो एक अलग टॉपिक शुरू हो जाना है। <laughs> यार वैसे ना, अब आप लोग जो यहाँ बैठे हुए हैं और मुझे देख के खुशी तो ये हो रही है कि अब आप नौजवान लोग हैं और आप सवा दो घंटे से यहाँ बैठे हुए हैं और अभी आपको अगर मैं ना रोकूं तो आप पूछते ही जाएंगे सवाल। ये दीन का मज़ा है जब आप अल्लाह की महफिल में बैठ, अभी इस वक्त ना हमारा नाम ले लेके अल्लाह जिक्र कर रहे होंगे फरिश्तों के साथ, नाम ले लेके। अपना वीआईपी प्रोटोकॉल देखें। इस वक्त ना नवीद अंसारी साहब को नहीं पता कि यहाँ कौन बैठा हुआ है, कॉलेज के मालिक है ना, मेरा तो पता है, लेकिन ये नहीं पता कि आप में से कौन कौन बैठा है। लेकिन अल्लाह को पता है और अल्लाह फरिश्तों को बता रहे हैं वो देखो वो बैठा हुआ है। ये इसीलिए अब आप यहाँ क्यों बैठे हैं? अभी तक वो रोटी के इंतजार में बैठा है तो रोटी नहीं है। क्यों जी, रोटी का बंदोबस्त तो नहीं है ना? हाँ, नहीं है। तो अगर आप रोटी के लिए बैठे हैं तो रोटी नहीं है, तो आप यकीनन अल्लाह की ही मोहब्बत में बैठे हुए हैं। अल्लाह मोहब्बत से देख रहे हैं इस वक्त हम सबको और फरिश्तों में जिक्र कर रहे हैं इस बात का। देखो अल्लाह अल्टीमेट अथॉरिटी है और अल्लाह पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर इस पे बाउंड नहीं है। मैं किसी दौर में काम किया करता था, मैं एज अ टीचर, कि मैं जब क्लास को पढ़ा लेता था, एसीसीए में मैं काम करता था, एसीसीए का एक पेपर होता था, आप, आप समझ लें जैसा एएफसी है ना कि सीबीई है, मैं एसीसीए के जो सीबीई पेपर पढ़ाता था ना, तो उसमें मेरे कोई अ, तीन स्टूडेंट्स हैं वर्ल्ड टॉप वाले। तो आ, मैं जब पढ़ाता था तो मैं सेशन के तकरीबन एंड पे मैं कहता था कि तुम्हारे इतने नंबर आएंगे, तुम्हारे इतने नंबर आएंगे, तुम्हारे इतने नंबर आएंगे। अब मैं आ, अपना जो एस्टिमेशन फेज़ है वो बड़ा कर लेता था कि तुम्हारे एटीज़ में होंगे, तुम्हारे नाइन्टीज़ में होंगे और आ, तुम्हारे नाइन्टी एट हंड्रेड के करीब करीब होंगे, तुम्हारे सिक्सटीज़ में होंगे। और मोस्ट ऑफ the times मेरे गेस ठीक होते थे। तो अगर इसको मैं ये करता कि मैं जो उनको कह रहा हूँ कहने की बजाय कागज़ पे लिख लेता और अपने गेस लिखता और उसके बाद जो रिजल्ट आता वो वही होता जो मैंने कागज़ पे लिखा था। तो मैंने कागज़ पे लिखा था इसलिए वो रिजल्ट आया उनका। फिर मेरी एस्टीमेशन थी उन लोगों के बारे में, क्योंकि मैंने उनको पढ़ाया था। अच्छा मैंने उनको पढ़ाया था, मैंने उनको बनाया नहीं था, मैंने उनको पढ़ाया था, तीन महीने पढ़ाया था, फिर भी मैं उनसे इतना वाकिफ हो गया था कि मुझे पता चल गया था कि क्या करेंगे। तो अल्लाह ने हमें बनाया है, अल्लाह उससे भी वाकिफ हैं जो अभी हमने आगे करना है। तो अल्लाह ने जो लिख लिया है ना, वो अपने इल्म की बेस पे लिखा है। अल्लाह ने लिख लिया कि मैंने फलानी तारीख को मरना है और फलाने ने कत्ल करना है, तो वो जो कातिल है ना, वो ये नहीं कह सकता कि चूंकि अल्लाह ने लिखा हुआ था तो मैंने कत्ल किया। नहीं, उसको क्या पता अल्लाह ने लिखा हुआ है, उसने तो अपनी तरफ से कत्ल किया है ना। तो जो हमारे बारे में लिखा हुआ है, एक वो है जो होना है और अल्लाह ने वो राइट डाउन कर लिया है, और एक वो है जो हमें देना अल्लाह ने है, ये अल्लाह ने लिख के रखा हुआ है। अल्लाह ने लिखा हुआ है कि इसको इतनी सांसें देनी है, अब हम जो मर्जी कर लें वो उतनी ही सांसें। अल्लाह ने रिसोर्सेज लिखे हुए हैं कि इसको इतने पैसे देने हैं, अब वो पैसे चाहे मैं चोरी करके कमा लूँ, चाहे मैं मेहनत करके कमा लूँ, वो मुझे मिलने ही मिलने हैं। अल्लाह ने औलाद जो देनी है वो लिखी हुई है, हो सकता है पंद्रह बच्चे हो जाएं, तेरह मर जाएं, दो रह जाएं। तो इसलिए अल्लाह ने जो रिसोर्सेज देने हैं वो भी अल्लाह की मर्जी, और हमने उन रिसोर्सेज का जो इस्तेमाल करना है वो हमारी मर्जी है, लेकिन अल्लाह को पता है। एक है जो मुझे दिया गया है और एक है जो मैं कर रहा हूं। तो जो मुझे दिया है वो अल्लाह ने दिया है, जो मैं कर रहा हूं वो मैं कर रहा हूं। अगर मैं ना कर रहा होता तो फिर मुझे सजा किस बात की मिले, लेकिन अल्लाह को पता है कि मैं ये करूंगा, तो अल्लाह ने वो पहले ही लिख के रख लिया।
वो लिखा हुआ चेंज हो सकता है यानी एक्शन वगैरह।
अल्लाह ने बहुत सारी वैरायटियां लिखी हुई हैं कि चूंकि उसने इधर आना था तो इधर से लाके उसने ये काम कर देना था, इधर नहीं फिर उसने वहां आना था फिर वहां जाके काम कर देना था। तो अल्लाह के पास सब लिखा हुआ है। जैसे गेम का डेवलपर होता है ना, उसको ये उसने सारा डिजाइन किया होता है कि अगर इस कमरे में चले गए तो आगे ये सब है, अगर उस कमरे में चले गए तो आगे ये सब है। तो आप समझें अल्लाह गेम का डेवलपर है और हम गेम खेलने वाले हैं। अब डेवलपर को पता है कि हमने कहां कहां जाना है, उसने क्या क्या रखना है, लेकिन जा हम खुद रहे हैं। जी
नेक्स्ट सेशन का कुछ बता दें। फिजिकल होता है तो एक हॉल बट दूसरा होता है, और ऑनलाइन होता है उसका दूसरा।
सर और लाइव लीजिए लीजिए जो
तो कल का एक दिन है हमारे
लाइव
क्लास के लिए चलती है ना।
पास।
लाइव फिर यही हो सकता है कि वो
सर हमें कोरोना कुछ नहीं करता हमारे
कहता मुझे भी कुछ नहीं है, लेकिन मसला यह है कि जो कोरोना पे इम्प्लीमेंट करवाने वाले ना वो कहते हैं जब उनके सोटे पड़ेंगे ना <laughs> इंजेक्शन वाली जगह पे, फिर होगा मसला। आखिरत ओरिएंटेड कैसे हो सकते हैं आप? आई कैप ओरिएंटेड कैसे हुए हैं? आप टारगेट कर रहे हैं कि क्या चीज आपको आई कैप का पेपर पास करा सकती है, आप आई कैप ओरिएंटेड हो गए। आखिरत ओरिएंटेड भी ऐसे ही होना है कि क्या चीजें हैं जो हम चल के kamiyabi हासिल कर सकते हैं। आप आई कैप का स्टडी टेक्स्ट क्यों पढ़ते हैं? पढ़ते हैं ना किसी भी पेपर में, थ्योरी के पेपर में पढ़ते हो कि नहीं पढ़ा? वो कोई तो पेपर में पढ़ा होगा आई कैप स्टडी टेक्स्ट।
लॉ में पढ़ा है। अच्छा अब आपने अगर आई कैप स्टडी टेक्स्ट पढ़ा है, आई कैप स्टडी टेक्स्ट पढ़ा है, ए सी एम ए वालों का लिखा हुआ टेक्स्ट क्यों नहीं पढ़ा? Chartered accountants of institute India का क्यों नहीं पढ़ा? आयरलैंड का क्यों नहीं पढ़ा? क्योंकि जिस अथॉरिटी को आपने इम्तिहान देना है आप उसी की बात मान रहे हैं ना, तो हो गए ना आप आई कैप ओरिएंटेड। तो ऐसे ही आखिरत ओरिएंटेड हो जाएंगे। जब आप अल्लाह ताला की बातें माननी शुरू कर देंगे और आपका ये यकीन बन जाएगा कि मैं जो भी काम कर रहा हूं इसका आखिरत में क्या हिस्सा है। अगर आप आखिरत का हिस्सा सोच देखें, अगर आप किसी का हक मार रहे हैं, चोरी कर रहे हैं, तो आपको फॉर the timing फायदा हो रहा है ना, लेकिन आप वो चोरी नहीं करें। क्यों? क्योंकि अल्लाह नाराज होकर आखिरत में फेंटी लगनी है, तो हो गए आखिरत ओरिएंटेड। तो जब आपके सारे एक्शंस इस बेस पे जांचना शुरू हो गए कि इसका मुझे आखिरत में क्या मिलेगा, तो आप आखिरत ओरिएंटेड हो गए। जी,
सर जो इबादत का है वो तो है कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, ये तो इनफिरादियत में हो गया ना इंसान का एक मकसद कि इंसान अपने इबादत के लिए अल्लाह को जवाब दे, अल्लाह पूछेंगे कि इबादत की या नहीं की। एक कलेक्टिवली एक इंसान या एक मुसलमान का क्या रोल है
इबादत क्या है?
जो अहकामात हैं उनको इम्प्लीमेंट करना।
इबादत क्या है? हाँ, तो इन अहकामात में सोसाइटी के भी अहकामात शामिल हैं। मुसलमान हाकिम पे शरीयत नाफिज करना ज़िम्मे है, उसकी पकड़ है कि उसने इस्लामी कवानीन क्यों नहीं नाफिज की, उसकी पकड़ है। अब जो अपने आप को मुसलमान कह के एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का लीडर बन गया, उसकी पकड़ है इस बात पे कि तुमने इस्लामी कवानीन नाफिज किए कि नहीं किए, या अमेरिका के कहने पे बस कर दी, ये उसकी पकड़ है कल को। मैं मर्द हूँ, मैं घर का हाकिम हूँ, मेरी पकड़ है इस बात पे कि तुमने अपने घर में इस्लाम नाफिज किया कि नहीं किया, मेरी पकड़ है इस बात पे। अगर मैं कहूँ कि जी मेरी फैमिली, मेरी बीवी अपनी ज़िंदगी गुजारे, उसकी मर्जी, मेरी औलाद अपनी ज़िंदगी गुजारे, मैं अपनी नमाजें पूरी करूँ, पकड़ हो जानी है मेरी। मेरी जिम्मेदारी थी कि घर में नाफिज, अल्लाह ने मुझे हाकिम क्यों बनाया? हदीस का मफहूम है कि हर शख्स से उसकी रैयत के बारे में पूछा जाएगा, हाकिम से उसकी रैयत के बारे में पूछा जाएगा, मर्द से उसके घर के बारे में पूछा जाएगा, औरत से उसकी फैमिली जो उसके नीचे है उससे पूछा जाएगा। तो हमने इस्लाम नाफिज करना है, सिर्फ अपनी ज़ात पे नहीं करना, मुआशरे पे भी करना है।
इसमें मेरा सवाल ये था कि वो जो अमर बिल मारूफ व नही इसका हुक्म है या सिर्फ
हुक्म है, हुक्म है। वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना, चार बातें, इल्लल लज़ीना सिवाय उन लोगों के, चार बातें, आमनु व अमिलुस्सालिहात व तवासाउ बिल हक़ व तवासाउ बिस्सब्र।
आमन हक की दावत।
हक की दावत देना। अल्लाह फरमा रहे हैं चार काम जो नहीं कर रहा ना, और व है बीच में, व। आप इंग्लिश पढ़ते हैं, एंड और और में फर्क होता है, तो जब व लग गया ना साथ, तो एंड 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 एंड। अब जब एंड लग गया तो all conditions to be met और एनी वन ऑल। अब अल्लाह ने चार काम कहे हैं और ये चार काम करोगे तो कामयाब हो, वरना सारे इंसान खसारे में हैं। और अब जो खसारे वाली बात अल्लाह ने कही है ना, वो भी इतनी खूबसूरत बात है, अल्लाह का कहना ही काफ़ी था। वल, वाओ लग गया, वाओ वल असर, असर की कसम, इन्ना बेशक, ल फ़ी ल, ये जो लाम होता है ना, ये भी बेशक के लिए होता है। मतलब एक तो वैसे अल्लाह कह रहे हैं, फिर वो ज़माने की कसम खा रहे हैं, फिर वो इन्ना कह रहे हैं, फिर ल, लफ़ी, ल, फिर वो लाम लगा के फिर यकीन मतलब इतना अल्लाह ने एम्फेसाइज कर दिया। मैं कहूँ ये मोस्ट बेस्टेस्ट है। एम्फेसाइज करने के लिए ना, वरना तो मेरा कहना काफ़ी था। मैंने कहा मोस्ट बेस्टेस्ट है। मतलब मोस्ट भी कह दिया, बेस्ट भी कह दिया और बेस्टेस्ट भी कह दिया। और फोकस करने के लिए। तो अल्लाह ने कहा ये चार काम करोगे तो ठीक है, नहीं तो खसारे में। और एक हदीस का मफहूम है कि जो पिछली कौमें तबाह हुई हैं ना, वो अमर बिल मारूफ और नहीं मुनकर छोड़ गई थी। एक बनी इसराइल कौम का वाक़या है, वो मछली वाला अगर आपने आ, सुना हो, पढ़ा हो, कुरान पाक का वाक़या है। बनी इसराइल की एक कौम थी, उनको हुक्म मिला था कि उनके उनका इम्तिहान था कि हफ्ते के दिन मछलियाँ नहीं पकड़नी। मछलियाँ पकड़ते तो उनका कारोबार था, उनका इम्तिहान था कि मछलियाँ नहीं पकड़नी। अब चूंकि इम्तिहान था तो हफ्ते को मछलियाँ ज़्यादा आती थी। तब अल्लाह ताला जिस चीज़ का इम्तिहान लेते हैं ना, फिर वो अंदर वो वो भी अंदर ऐसे ऐसे कुछ हो रहा होता है। तो अब वो मछलियाँ आ जाती थी। उन्होंने क्या किया कि उन्होंने ऐसे वो हीले करने शुरू कर दिए, ऐसे फंदे लगाने शुरू कर दिए कि मछलियाँ मछलियाँ आती थीं, कहते हमने तो नहीं पकड़ी, वो वहीं फंस जाती थीं। अब इतवार को पकड़ लेते थे जाके। अब इस कौम के तीन लोग थे, यानी तीन तरह के लोग थे। एक वो थे जो हरकत कर रहे थे, एक वो थे जो बॉदर ही नहीं कर रहे थे, करो जो मर्जी करना है। ये दोनों बंदर और सुअर बन गए थे। और तीसरे वो थे जो इनको मना करते थे कि ना करो, उन पे अजाब नहीं आया था। तो अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर हमारा जिम्मा है, लेकिन जिम्मा ऐसा नहीं है कि आप चौक पे चलते फिरते सबको मारना पीटना शुरू करें, ये तुम सही नहीं कर रहे, ये तुम सही नहीं कर रहे। नहीं, ये नहीं है तरीका। आप जिम्मेदार हैं उसके जिसकी जिम्मेदारी आपको दी गई है। आप सबसे पहले अपनी ज़ात के जिम्मेदार हैं। अपनी ज़ात को ठीक करें, जो आपके जिम्मे हैं उन पे आप जोर चला सकते हैं, उन पे जोर चलाएं। बच्चा दस साल का हो जाए और नमाज ना पढ़े, सख्ती है उस पर। आज माँ बाप छः छः साल के बच्चे को चपेड़े मार रहे होते हैं कि तुम्हारे नंबर क्यों कम आए हैं, और नमाज के लिए कहने में नहीं, बच्चे पे सख्ती नहीं करनी। आपने बचपन में मारे खाई हैं बच्चों अब्बा से? अंडर टेन में, यानी दस साल से कम में खाए हैं। मैं तो झूठ बोल के मैं ना बाथरूम में नहाने घुस गया, अब्बा जी बाथरूम के अंदर घुस के मुझे मार पीट के गए। अब दस साल से कम था मैं, तो दस साल से कम बच्चों को मारपीट होती है, लेकिन सोचें किस बात पे होती है, पढ़ाई की बात पे, या वो फलाना मोबाइल ख़राब कर दिया, या फलाना एसी ख़राब कर दिया, या एसी का रिमोट गुम कर दिया, या फलानी चीज़ नुकसान पहुंचा दी, इस पर मारे पड़ती हैं। टीवी का रिमोट तोड़ दिया, मारे पड़ेंगी इस पर। नमाज के लिए नहीं, सख्ती नहीं करनी, दीन में कोई जबर नहीं है।
जी।
जैसे अभी आपने बच्चों की बात की तो इस तरह बच्चे डर के झूठ भी बोल देते हैं चोरी भी कर लेते हैं।
जी जी।
तो गुनाह तो झूठ का भी है चोरी का भी है।
जी जी।
क्या उन बच्चों पर भी मतलब गुनाह तो
जो बच्चा बालिग नहीं है ना, वो मुकल्लफ नहीं है। यानी आप जब बालिग हो रहे हैं ना, आपसे तब पे इस्लामी अहकाम आ रहे हैं। उससे पहले आप जवाबदेह नहीं है। मैं पूरी बात का जवाब दे दूँ ना। बच्चा जब तक बालिग नहीं है, बालिग वो मेडिकल एक चीज़ है, वो बालिग हो जाता है, चेंजेस आ जाते हैं जिस्म के अंदर। बलूगत के बाद उस पर एक्टिवेट हो जाते हैं। अब इस्लामी अहकाम उस पर एक्टिवेट हो गए, वो अपने गुनाह सवाब, गुनाह और नेकियों के लिए जवाबदेह है। उससे पहले पहले जो वो कर रहे हैं ना, उसका उससे गुनाह या जजा नहीं है। लेकिन उससे पहले की की गई ट्रेनिंग उसके वालदैन जिम्मेदार हैं। एक बार बालिग हो गया ना, फिर वो खुद जिम्मेदार है। और जब तक बालिग नहीं हुआ, उसकी अच्छी ट्रेनिंग करना उसके वालदैन के जिम्मे है। अच्छा अब आप आगे बोलें। यार ये तो हम रात बारह बजा देंगे ऐसे हाँ जी।
अगर बच्चे को एनवायरनमेंट ही ऐसा नहीं मिला अगर बच्चे को एनवायरनमेंट ही नहीं ऐसा मिला कि वो दीन की तरफ़ या सही या गलत की तलाश करे बालिग होने के बाद भी एक अच्छी खासी एज तक इक्कीस बाईस तेईस साल तक तो तब भी वो तब वो गुनाहगार है।
क्या जी? जी जी। आ,
होने के बाद उसे एनवायरनमेंट अच्छा नहीं।
देखें इसको अगर आप दुनियावी मामलात में लगाएँगे ना तो ऐसे आपको बहुत सारे केसेस मिल जाएँगे कि जिनके पास कोई रिसोर्सेज नहीं थे घर में कोई पढ़ने पढ़ाने वाला नहीं था फिर भी वो पढ़ लिख के कुछ बना। गरीब था फिर भी उसने बिज़नेस किया। तो फ़िक्र थी ना माहौल ने उसको रोका नहीं वो माहौल तोड़ के निकल गया। तो जिसमें दीन की फ़िक्र होगी वो माहौल तक रुकेगा नहीं उसको खुद रास्ता मिल जाएगा। और फ़िक्र अल्लाह ने सबके अंदर रखी है। अच्छा कुछ ऐसे हैं क्योंकि अल्लाह जानता है ना फ्यूचर। जैसे आ, मैं अगर किसी स्टूडेंट को आ, कोई बात समझा रहा हूँ कि यार ये तुम सही नहीं कर रहे अच्छी बात नहीं है मैं उसको समझाऊँगा जो मुझे पता मेरी बात सुनेगा। जो मुझे पता है इसे मेरी बात सुननी नहीं है मैं उसको समझाऊँगा भी नहीं। क्योंकि मेरी भी तो गैरत है ना मेरी भी कोई लेवल है भाई मैं क्या भी मांगू उससे जाके यार प्लीज़ पढ़ लो। उसने नहीं पढ़ना और उसने मेरी बात समझनी नहीं मुझे मेरा कामिल इल्म मुझे बता रहा है कि उसको मैं समझा भी लूँ तो उसने नहीं पढ़ना। मैंने उसको नहीं समझाया वो फेल हो गया। मेरे ना समझाने की वजह से फेल हुआ या अपनी हरकतों की वजह से हुआ लेकिन मैंने तो उसको नहीं समझाया।
समझा भी लेते फ़र्क नहीं पड़ता।
मुझे पता था कि मैं समझा लूँगा तो उस पर फर्क नहीं पड़ना। ये इतना खराब हो चुका हुआ है तो मैं समझाने की फिर एफर्ट भी नहीं करूँगा। तो अल्लाह ताला जिसको हिदायत देना चाहते हैं उसको देते हैं। और ऐसा नहीं है कि अल्लाह ने पिक एंड चूज करना जिसको हिदायत देनी है। जिसके अंदर पोटेंशियल होगा ना अल्लाह उसको हिदायत देंगे। जिसके अंदर तलब नहीं होगी उसको हिदायत नहीं मिलेगी। तो इसलिए जो गुनाहगार है अगर उसके अंदर खैर है अगर उसके अंदर खैर है आपने एक आ, ये वाकया शायद सुना हो कि एक बहुत ही फ़ाहिशा औरत थी और उसने एक कुत्ते को पानी पिलाया बनी इसराइल की औरत थी और उसकी बख्शिश हो गई।
सुना भाई? अब इसमें अगर आप गौर करें तो क्या कुत्ते को पानी पिलाना इतना बड़ा अमल है? यानी कुत्ते को पानी पिलाना इतना बड़ा अमल है कि वो पहुंच जाए आखिर जन्नत में। और वो औरत जो नमाजी परहेजगार, लेकिन उसने बिल्ली को तकलीफ पहुंचा पहुंचा के भूखा प्यासा रख के मार दिया। अब वैसे अगर देखें तो बिल्ली पे इतना बड़ा, यानी गैर मुस्लिम को मारने पे कसास का हुक्म नहीं है, तो बिल्ली को मारने पे दोज़ख मिल गई, तो ये क्या बात हुई? तो कुछ चीज़ें होती हैं जो हमें नज़र आ रही होती हैं, असल में अंदर की कहानी कुछ और होती है। ये जो क्रिकेटर होते हैं, जो जब इनका ट्रायल होते हैं, कुछ ऐसी आंख है सिलेक्टर की कि वो उस टैलेंटेड खिलाड़ी को दो बॉल में पहचान जाएगा कि ये टैलेंटेड है, उसको दो ओवर खिलाएगा नहीं, पहले ही पहचान जाएगा। मैं ना एक टेस्ट दे रहा था, बीकॉम में मैं पढ़ता था, अगले टेबल पे, अगले बेंचेस पे बैठा हुआ था, इकोनॉमिक्स का टेस्ट हो रहा था, वो परफेक्ट मार्केट वगैरह, मार्केट्स पे टेस्ट हो रहा था। एक था उसमें परफेक्ट कंपटीशन, उसमें मुझे याद नहीं चार केसेस थे शायद। मैंने भी पहला ही बनाया था, पहला ग्राफ ही बनाया था। मेरे एक टीचर थे, वो यहीं मेरे पास ही खड़े हुए थे, क्योंकि मैं आगे बैठता था, बहुत मशहूर टीचर थे वो बीकॉम के। उन्होंने मेरा पेपर लिया, मैंने पूरा नहीं किया था, उन्होंने मेरा पेपर लिया, सोलह आउट ऑफ बीस हाईएस्ट मार्क्स थे, सोलह आउट ऑफ बीस देके मुझे पेपर मुस्करा के वापस कर दिया। मैंने तो पेपर ही पूरा नहीं किया, लेकिन उन्होंने मेरे अंदर छुपे उस टैलेंट को पहचान लिया और उससे खुश होकर उन्होंने कहा जाओ हैं तुम्हारे सोलह नंबर। तो अल्लाह ताला लोगों के दिलों को पहचानते हैं और उन दिलों की बेस पे अल्लाह रिवॉर्ड करते हैं। तो उस औरत के दिल में खैर थी, लेकिन माहौल ऐसा था कि वो फाहिशा बन गई। देखो ना, अब जो पैदा ही उस घराने में हुआ है तो वो तो वही काम करेगी, लेकिन उसके दिल में खैर थी, अल्लाह ने उसको एक चांस दिया, वो क्लिक कर गई, आ जाओ साइड पे, चलो जन्नत। तो जिनके अंदर खैर होगी ना, चाहे वो गुनाहों के माहौल में क्यों ना हो, अल्लाह उसको देंगे चांस। अगर किसी को चांस नहीं मिल रहा तो डेफिनेटली उसके दिल में खैर नहीं है, और अल्लाह उसको चांस दे भी देते, उसने फिर भी अवेल नहीं करना था, और उसने आखिरत में भी फेल होकर दोज़ख में ही जाना था। अच्छा, मेरे ख्याल में ना वो कुछ इखलाकन भी बच्चे बैठे हुए हैं, तो आ, बस करते हैं, उसको यहीं क्लोज करते हैं। जी आ, दो सवाल, हाँ जी, बल्कि आपको पहले भी दो सवाल ले लिए यार, एक सवाल लिया था, हाँ जी।
सर वो मतलब परफेक्ट तो कोई भी नहीं होता, मतलब हर इंसान से गलती होती है।
बिल्कुल होती।
इस तरह हमारे जो बड़े हैं, जब वो कोई गलती कर रहे हो तो हमें उन उनकी कैसे मतलब उनको कैसे करेक्ट करें?
उनको स्ट्रेट अवे टोकना नहीं चाहिए।
तो वो
सबसे पहले तो उनके लिए दुआएं करें। अगर आपको लग रहा है कि आपके वालिदैन में कोई ऐसे गुनाह हैं, नमाज से दूरी है, हराम कमाते हैं, रिश्वत लेते हैं, नमाज नहीं पढ़ते, दूसरे हराम काम करते हैं, सबसे पहले तो उनके लिए दुआ करें।
दुआएं जितनी ज़्यादा होंगी ना उतना जल्दी असर आएगा। फिर अल्लाह से ही मांगें कि अल्लाह ताला, पहले तो अल्लाह ताला खुद ही इनके दिल में कुछ डाल दें। अगर आप उस पर मज़ीद कुछ एफर्ट करना चाह रहे हैं तो प्यार मोहब्बत के साथ, और ये वेरी करेगा, इसलिए कहते हैं हिकमत के साथ, हिकमत बसीरत के साथ, कि आपने अपने घर के हिसाब से, अपने बड़ों के हिसाब से उनके साथ मोहब्बत से ताल्लुक़ बढ़ाते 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 उनको, एक वाक़या है हसनैन करीमैन का रज़ियल्लाहु अन्हुमा का, कि वो छोटे थे और एक बड़ी उम्र के शख्स वो वज़ू सही नहीं कर रहे थे। तो उन्होंने, अब वो तो जिस घर की पैदाइश, जिस घर के पले हुए थे, वो तो आ, मतलब उनका मुकाम ही और था, लेकिन उन बच्चों ने भी उस शख्स को जाके नहीं कहा कि बाबे और की कर दे पे हो, उन्होंने जाके उनको ये कहा कि हम दोनों भाई हैं, हमारे में ये इख्तलाफ है, हम दोनों आपको वज़ू करके दिखाते हैं, आप बता दें कौन सही है। और उसी में उस शख्स को अंदाज़ा हो गया कि हाँ ये बच्चे सही कह रहे हैं, मैं गलत कर रहा था। तो मोहब्बत के साथ, इज्जत के साथ, हिकमत के साथ, बहुत तरीके से, जिस तरह शैतान करता है ना, बड़े तरीके से चलता है। शैतान बहुत तरीके से वार करता है, वो बहुत आहिस्ता, और शैतान को कोई जल्दी नहीं है, शैतान को कोई जल्दी नहीं है, वो बड़े आराम आराम से बहुत देख देख के टेक्निकली वार करता है। तो इसलिए दुआ सबसे पहले, और उसके बाद मोहब्बत के साथ, हिकमत के साथ केस टू केस वेरी करेगा कि उनको कैसे सही रास्ते पे लाना है। उनको अपनी अच्छाइयाँ बताएं कि जी मेरे में ये अच्छी बात आ गई, आपने मुझे देखना है, आइंदा मैं अच्छाई करूँ, आपने प्लीज़ मुझे इंश्योर करना है कि मैं नमाज़ पढ़ूँ। अगर आपके अम्मा अब्बा नमाज़ नहीं पढ़ रहे हैं तो बजाय इसके आप उनको कोसें कि नमाज़ क्यों नहीं पढ़ते, भी दोज़ख में जाना है तुमने। आप उनके सामने नमाज़ पढ़ें और उनके ज़िम्मे लगाएं कि आपने मुझे याद कराना है नमाज़ के लिए, मुझे आपने याद कराना है। अगर आपकी अम्मा आपको सुबह क्लास के लिए फ़िक्र से उठा सकती है ना, आप में से कई बच्चे होंगे जिनकी अम्मा उठाती होंगी उनको पेपर के दिनों में उठा, अगर तो हॉस्टलाइट हैं तो फिर तो अम्मा नहीं उठाती, लेकिन अगर घर में रहते हैं तो अम्मा ही ने जिम्मेदारी ली होती है। तो वो जो आपको उठा रहे हैं पेपर के लिए, क्लास के लिए, तो वो फजर के लिए नहीं उठा सकते क्या? उनके ज़िम्मे लगाएं, और जब उनके ज़िम्मे लगा के उनसे अच्छे काम करवाएंगे ना, तो वो खुद ब खुद उस अच्छे काम में खुद भी शामिल होने शुरू हो जाएंगे। लास्ट सवाल, आपने भी पहले पूछ लिया था, नहीं पूछा था? अच्छा पूछो।
सर पूछना था अमाल की कबूलियत के बारे में पूछना था कि हम नेक अमल कर रहे हैं, अच्छाई कर रहे हैं।
आपका नेक अमल कबूल होने की एक निशानी ये है कि आपको फिर दोबारा तौफीक मिलनी शुरू हो जाए और आपका उस नेक अमल करने में दिल लगना शुरू हो जाए। आपके नमाज की कबूलियत की निशानी है कि आपका फिर नमाज पढ़ने का दिल कर रहा है। आप किसी के काम आ रहे हैं तो कबूलियत की निशानी है कि आपका और वो काम करने का दिल कर रहा है। जो बच्चा मेरे काम आएगा ना, मैं उसको दोबारा काम कहूँगा। जो बच्चा पहली दफ़ा में मुझे ना कर देगा, मैं फिर दोबारा उसको काम नहीं कहूँगा।
सर ये भी है ना आखिरत में कि एक इंसान आएगा उसके पास बहुत नेकियां होंगी, पहाड़ों जितनी नेकियां होंगी।
लेकिन उसकी वो ज़ाया कर दी जाएंगी।
क्योंकि उसकी नेकी बस अमल की हद तक नेकी होगी। जैसे मैंने कहा कि वो जो औरत बिल्ली को प्यासा रख के मार रही है, अब बज़ाहिर उसके बहुत अमाल हैं, लेकिन उसके दिल में खैर नहीं है। और उसकी जो खैर की जगह साड़ था ना अंदर, वो अल्लाह ने बिल्ली के अमल के ज़रिए ज़ाहिर कर दिया। और अब वो ज़ाहिर हो गया, अब उस, उस असल में उसको सज़ा बिल्ली की नहीं मिल रही है, असल में उसको सज़ा उसके अंदर की खराबी की मिल रही है जो अभी तक एक्सपोज नहीं हो रही थी। मेरे क्लास में कोई स्टूडेंट हो जो इंतहाई बदतमीज़ हो और वो डिजर्व करता हो कि उसको क्लास से बाहर निकाला जाए, मैं जानता हूं अगर मैं कहूँगा तुम निकल के बाहर चले जाओ तो बाकी लोग कहेंगे सर ने क्या किया है। लेकिन मैं कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट करूंगा जिस पे वो हाइपर होगा और मेरे साथ बदतमीजी करेगा और सब लोगों को पता चलेगा कि वो बदतमीज़ है, और वो सिचुएशन इटसेल्फ शायद इतनी बड़ी ना हो कि उसको बाहर निकाला जाता, लेकिन उसकी बदतमीजी इतनी बढ़ जाएगी कि उसके अंदर का सब गंद बाहर आ जाएगा और वो सबको शो हो जाएगा, सब कहेंगे नहीं जी डिजर्व करता है ये बाहर जाना। तो अल्लाह ताला अपने दिल में जो हमारे अंदर खैर है ना, उसकी बेस पे फैसला करेंगे। कई ऐसे अमल करने वाले होंगे जिनकी अमल के अंदर रिया होगी, अब वो अमल कर रहा होगा लेकिन सब खोखले निकलेंगे। कई ऐसे अमल करने वाले होंगे जिनको अमल करते हुए तो लग रहा होगा वो अमल कर रहे हैं, लेकिन वो दूसरा एस्पेक्ट छोड़े होंगे कि अल्लाह का हुक्म सिर्फ नमाज पढ़वाना नहीं था, अल्लाह का हुक्म इंसाफ करना भी था, लोगों का हक देना भी था। मैंने उसका हक मारा हुआ है, वो इस चीज़ को छोड़ जाएगा। जब इस चीज़ को छोड़ जाएगा तो अल्लाह ने हक नहीं माफ़ करना है, वरना फिर इंसाफ कहाँ गया? तो फिर अल्लाह ताला उनकी सेटलमेंट करवाएंगे।
सर ये इबलीस का भी यही वाक़या था।
बस यार, किसका जी?
इबलीस के भी ये सिचुएशन थी कि वो अंदर का उसका वो ज़ाहिर हो गया।
हाँ जी बिल्कुल, उसको मौका मिला, वो एक्सपोज हो गया। चले जी, ये तो चलो कोरोना इम्प्लीमेंटेशन करने वालों की तरफ से ये बस एक ही बयान था, लेकिन अल्लाह करे हालात कुछ बेहतर हों। लेकिन मैं बेटा ये अंदर फ़िक्र रखता हूँ कि मैंने नौजवान नस्ल के लिए कुछ करना है। आप लोगों को ये बता रहा हूँ कि आप भी अपने अंदर ये फ़िक्र पैदा करें। जब मैंने अल्लाह से वादा किया ना कि मैंने बाहर के बाहर मेरी नौकरी हो रही थी, मैंने बाहर नहीं जाना, मैंने यहाँ रह के नौजवान नस्ल पे काम करना है, मेरी इज्जत ऐसे बढ़ी, मेरी फेम ऐसे बढ़नी शुरू हो गई कि मेरी तो औकात भी नहीं है उतनी। तो आप अल्लाह ताला के सामने ये, आप अल्लाह की नौकरी कर लेना, आप अल्लाह की नौकरी में लग जाएं। अल्लाह की नौकरी क्या है? लोगों को अल्लाह के करीब बुलाना। नबी क्या करते थे? यही करते थे। तो आप लग जाए नबियों वाली नौकरी पे, आपको नबी वाला स्टेटस नहीं मिलेगा क्योंकि आप नबी नहीं हैं, हम नबी नहीं हैं, लेकिन जब उसी एक्टिविटी का हिस्सा बन जाएंगे तो कुछ उन्हीं जैसा रिवॉर्ड मिल जाएगा, आखिरत में उनके साथ हमारी चेयर्स लग जाएंगी। तो इस काम में लगें। इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आपकी दाढ़ी बढ़े, आप किसी नौ साल लगा के किसी मदरसे से आलिम बने हो तो ये काम आपने करना है। ये हर एक के ज़िम्मे है। अब आपने इस जिम्मेदारी को लेके बढ़ना है आगे, जिसका जहां जहां जितना भी असर चलता है ना, दावत देनी है लोगों को, अल्लाह के करीब बुलाना है। चलें बात फिर लंबी शुरू हो जाएगी। अल्लाह हाफिज़।